हम लोग shrimad bhagavatam के तीसरे स्कंद के नवे अध्याय के चौथे श्लोक को पढ़ रहे हैं। कल वाले श्लोक में ब्रह्मा जी ने कहा कि भगवान जो आपकी ब्रह्मज्योति है वो आपसे भिन्न नहीं है और मैं आपके स्वरूप की आश्रय ले रहा हूं। मान लो भगवान कहें कि जो मैं आपको ये रूप दिखा रहा हूं, समझिए ये सोपाधिक रूप है। इसका क्या मतलब है? आप लोग मुझे देख रहे हो? नहीं देख रहे, आप मेरी उपाधि अर्थात इस शरीर को देख रहे हो। तो मान लो भगवान कहें कि मैं आपको वास्तविक स्वरूप नहीं दिखा रहा हूं अपना, मैं तो आपको अपना स्व उपाधिक शरीर दिखा रहा हूं। ऐसा भगवान में होता नहीं है, भगवान में देह और देह का भेद नहीं है। लेकिन मान लीजिए अगर भगवान ऐसा कहें कि अरे देखिए निर्विशेष ब्रह्म असली है और ये जो मैं आपको रूप दिखा रहा हूं ये तो उपाधि से युक्त देह है। भगवान का ऐसा होता नहीं है, लेकिन एक मान लो बात ऐसा कहें तो यहाँ पे ब्रह्मा जी कहते हैं कि देखिए भगवान, आपका ये जो रूप है ना, ये पूरे जगतों का मंगल करने वाला है। अब आप ये बताइए, भौतिक रूप देखकर क्या किसी का मंगल होता है? नहीं होता है। और उसके बाद कहते हैं कि आपने मुझे ये ध्यान में दिखाया, मैं आपका उपासक हूं, यानी कि आपने मेरा मंगल करने के लिए मुझे ये रूप दिखाया, मुझे प्रताड़ना करने के लिए, मुझे दुख देने के लिए नहीं। तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप मुझे कोई भौतिक रूप दिखाएं, मैं आपका उपासक हूं, आप कृपालु हो। मैं ध्यान में निष्ठ था, तपस्या किया, सौ साल तपस्या करने के बाद कोई व्यक्ति को भौतिक रूप देखने को मिले तो भौतिक रूप तो वैसे दिख ही रहा है, उसके लिए तपस्या करने की क्या जरूरत है? मेरी बात आप समझते हो? आप लोग Hare Krishna मंत्र जपते हैं, भगवान को देखते हैं, इसीलिए ताकि भगवान के दिव्य रूप की अनुभूति हो। जरा विचार कीजिए, ब्रह्मा जी हट जाइए और आप हटा दीजिए कमल से और आप बैठ जाइए कमल के ऊपर। सब लोग बैठ गए कमल पे। अब आप सोचिए कि आप हैं ब्रह्मा जी और आप लगे पड़े तपस्या करने में, तो भौतिक रूप वो जो भौतिक वो जो कमल है वो तो दिख ही रहा था, वो तो पहले भी दिख रहा था, जल तो पहले भी दिख रहा था, भौतिक रूप देखने की क्षमता तो है ही हमारे पास। इतने साल तपस्या करने के बाद फिर कोई भगवान भौतिक ही रूप दिखाएं तो ये दुख नहीं मिलेगा आपको? बताइए, are you able to follow this? कि इतनी मेहनत करी उसके बाद कोई भौतिक रूप दिखा दिया, कृतार्थ कैसे होगा? भगवान ऐसे नहीं है। भगवान अपने भक्तों की तपस्या को देखते हैं और जानते हैं कि जब तक मैं इन्हें अपने चिन्मय स्वरूप की अनुभूति नहीं कराऊंगा ये सुखी नहीं होने वाले हैं। और ब्रह्मा जी, स्वाभाविक सी बात है कि हम पहले के दूसरे स्कंद सुन चुके हैं, इतना उनको आनंद हुआ था भगवान का दर्शन करके, वो अपने को भी नहीं, वो अपने को भी भूल जाते हैं। तो भगवान के दिव्य स्वरूप का दर्शन करके, जो कि उनको सच्चिदानंद स्वरूप दिखा था, अनुभव हुआ था कि ये आनंदमय रूप है, तो वह रूप उनका अनुभव है कि कितना कृतार्थ हो गया भगवान आपके रूप को देखकर। यह रूप अगर सोपाधिक अर्थात भौतिक होता तो मैं ऐसे कृतार्थ नहीं होता। और आप ऐसे कृतज्ञ नहीं हैं। कृतज्ञ मतलब जो किए गए उपकार को ना जानना, ना माने कि मैं इतने तपस्या कर करके मर गया और अब आप मुझे एक लॉलीपॉप पकड़ा दें। That means you don't give me proper reward of my tapasya. You are not like that person at all. आप ऐसे व्यक्ति हैं ही नहीं कि जो आपके लिए तपस्या करे उसको आप कुछ गिने ही नहीं। अपितु जो भगवान क्या कहते हैं उसको, प्रतिदान करते हैं, उसकी कल्पना भी भक्त नहीं कर सकता। अगर आपको पिछले अध्याय से याद हो तो वहां शब्द था प्रत्यहर्य प्रत्यर्हंतम, भगवान अपने भक्तों की पूजा करते हैं। कैसे? अपनी लोकार्ति हरस्मितेना, लोगों के दुख को हरने वाली स्मित मुस्कान के द्वारा, अपने सुंदर होठों के द्वारा उन सबके दर्शन कराकर। तो ये सब दिव्य हैं और ऐसे दिव्य दर्शन के द्वारा आपने मुझे कृतार्थ किया है। आप ऐसे व्यक्ति हैं ही नहीं कि जो अपने भक्तों को दुखी करें। तो इसलिए निश्चित रूप से जो आपका जिस स्वरूप की, जिस भगवत स्वरूप का मैं आश्रय ले रहा हूं, वह निश्चित रूप से चिन्मय है, स्पिरिचुअल है, आध्यात्मिक है, वह भौतिक हो ही नहीं सकता। और भगवान ब्रह्मा जी की बात सुनिए, हम आज सुबह भी चर्चा कर रहे थे नम्रता के बारे में। भगवान को कहते हैं कि भगवान मैं तो केवल आपको नमस्कार कर सकता हूं, मैं कोई सेवा नहीं कर सकता आपकी। ऐसा सुंदर आपने रूप दिखाया, ऐसे ऐश्वर्यशाली आप हो कि मैं तो केवल आपको नमस्कार कर सकता हूं। तो मान लो भगवान कहें कि अरे फिर सब लोग भजन क्यों नहीं करते, तो कहते हैं जो नरकगामी हैं, जिनको नरक नरक भाग मतलब जिनको नरक दया दाय भाग मतलब पैतृक संपत्ति के रूप में मिला है, वह असत प्रसंग, असत लोगों के, भौतिकतावादी लोगों की संगत करके आपका आदर नहीं करते। ये श्लोक का विषय है। समझ में आ गया? तो ये श्लोक सत्यापित करता है, प्रमाणित करता है कि भगवान ने जो रूप ब्रह्मा जी को दिखाया वह पूरी तरह से स्पिरिचुअल, चिन्मय, आध्यात्मिक था। तो मेरे पीछे बोलिए। तद्वा इदं भुवन मंगल मंगलाया ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तद्वा इदं भुवनमङ्गलमङ्गलाय ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादतो यो नादृतो नरक भाग्भिरसत्प्रसंगैः।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादृतो नरकभाग्भिरसत्प्रसङ्गैः।
तद्वा इदं भुवन मंगल मंगलाया ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तद्वा इदं भुवनमङ्गलमङ्गलाय ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादृतो नरक भाग्विरसत्प्रसंगैः।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादृतो नरकभाग्भिरसत्प्रसङ्गैः।
बोलिए।
तद्वा इदं भुवनमङ्गलमङ्गलाय ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तद्वा इदं भुवनमङ्गलमङ्गलाया ध्याने स्मनो दर्शितं त उपासकानां।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादृतो नरकभाग्भिरसत्प्रसङ्गैः।
तस्मै नमो भगवते नुविधेम तुभ्यं यो नादृतो नरकभाग्भिरसत्प्रसंगैः। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण का यह वर्तमान रूप या उनके द्वारा विस्तार किया हुआ कोई भी दिव्य रूप सारे ब्रह्मांडों के लिए समान रूप से मंगलमय है। क्योंकि आपने यह नित्य साकार रूप प्रकट किया है जिसका ध्यान आपके भक्त करते हैं, इसलिए मैं आपको सादर नमस्कार करता हूँ। जिन्हें नरकगामी होना है वे आपके साकार रूप की उपेक्षा करते हैं, क्योंकि वे लोग भौतिक विषयों की ही कल्पना करते रहते हैं और इस कारण से यही मानते हैं कि भगवान का स्वरूप भी भौतिक है। यानी कि तथाकथित अध्यात्मवादी जो ये बोलते हैं, हल्ला करते हैं कि भगवान भौतिक रूप स्वीकार करके जगत में प्रकट होते हैं और वस्तुतः निर्विशेष ब्रह्म ही परब्रह्म है, तो उन्हें कहाँ जाना पड़ेगा? नरक जाना पड़ेगा। श्रीमद् भागवत का प्रमाण है। हे भुवन मंगल, हे चौदह भुवन के कल्याण करने वाले, तत्वई वही यह स्वरूप, वही यह स्वरूप मतलब जो वेदांत में प्रसिद्ध है कि भगवान का स्वरूप कैसा है, सच्चिदानंद विग्रह। वो जैसे मैंने ब्रह्म संहिता में बताया ना, ब्रह्मा जी कह रहे हैं वही वाला रूप <laughs> जिस रूप का मैंने अनुभव किया है, भगवान का स्वरूप सच्चिदानंद है, यह वेदांत में प्रसिद्ध है। जब बोलने वही तो मतलब निश्चित, निश्चितता के लिए बोलने कि प्रसिद्ध है, ये प्रसिद्ध है, वही प्रसिद्ध रूप जो जिसको हम लोग आज तक सुनते आए हैं कि वह सच्चिदानंद स्वरूप है, उसी स्वरूप को उपासकाम न, न शब्द नहीं है, न, न मतलब हमको, हम उपासक भक्तों के मंगलाय, मंगल विधान, विधान करने के लिए ध्याने अर्थात ध्यान में, ते अर्थात आपके द्वारा दर्शितम स्म प्रदर्शित किया गया। समझ में आई बात? हे भुवन मंगल, हे भगवान, आप चौदह भुवनों को मंगल करने वाले हैं, कल्याण करने वाले हैं। आपके द्वारा वही वह रूप, वही वह सच्चिदानंद स्वरूप हम आपके उपासकों को के मंगल के लिए ध्यान में प्रदर्शित किया गया है। अब यहाँ कहेंगे और तो कोई था नहीं, तो आप जानते हैं कि हम का प्रयोग व्यक्ति एक वचन में भी करता है, अपने लिए भी करता है कि हम वहाँ गए थे, हम वहाँ गए थे। तो यहाँ पे इस अर्थ लेना चाहिए कि भगवान के भक्त ब्रह्मा जी को भगवान ने उनकी उपासना से प्रसन्न होकर ध्यान में यह दर्शन दिया था। निवृत्त चित्त वृत्ति, ब्रह्मा जी की चित्त वृत्ति बाहर नहीं जा रही थी।
क्या श्लोक है, बारहवां स्कंद का हम लोग बोला करते थे। यम ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्र मरुतः स्तुवन्ति दिव्यैस्तवै। बोल रहा हूं साम, बोल रहा हूं ना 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 वो नहीं है। वेदे सांग पदो, अरे वाह प्रभु जी आप तो बड़ा तेज है, वेरी गुड। गायत्री साम ध्याना ध्या ध्यानावस्थित तदगतेन मनसा पश्यन्ति यम योगिनो यस्यान्ता न विदुः सुर, सुरासुरगणा तस्मै देवाय नमः। ऐसे करके है कि ध्यान में स्थित होकर योगी जन भगवान का ध्यान करते हैं। श्लोक बता दिया भक्त ने भेज दिया, थैंक यू। श्लोक क्या है? यम ब्रह्म यम ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्र मरुतः स्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवैर् वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैर्गायन्ति यं सामगाः। ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः। ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा, ध्यानावस्थित मन के द्वारा पश्यन्ति यम योगिना, जो भोगी लोग हैं वह भगवान का दर्शन नहीं कर सकते हैं। जो योगी हैं, जिनकी इंद्रियां संयमित हैं, वही भगवान के का दर्शन करते हैं। तो मैं इस ध्यान की बात कर रहा था कि जिनका मन बाह्य वृत्ति से पूरी तरह से विरत हो गया है, बिल्कुल बाहर नहीं जाता, वही ध्यान में भगवान का दर्शन करते हैं। तो वह रूप भौतिक हो ही नहीं सकता। भौतिक रूप को देखने के लिए ध्यान लगाने की जरूरत नहीं है। आप आंखें घुमाइए और सब जगह दिख रहा है। इज इट ओके? बाह्य वृत्ति वाली इंद्रियों से केवल भौतिक रूप का दर्शन ही होता है। तो आ, ऐसा रूप भगवान आपने नहीं दिखाया है, ध्यान में रूप दिखा गया, इसका मतलब ये रूप सच्चिदानंद स्वरूप है। इसलिए आप ये कह ही नहीं सकते कि यह रूप भौतिक है। क्लियर? ओके। अब मान लो भगवान कहें भाई सब लोग तो इस रूप का आदर नहीं करते, आप तो बड़ा आदर कर रहे हो, तो कहते हैं यह किंतु, यह मतलब जो लोग, किंतु जो असत प्रसंगई, इस थोड़ी सी इसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, असंग प्रसंगई होना चाहिए, वो डबल उसमें गई, हाँ। निरीश्वरवादी कुतर्क में निष्ठ, जरा समझने का प्रयास कीजिए। असत मतलब भौतिक, एक अर्थ है जो यह कहते हैं कि भगवान का स्वरूप असत अर्थात भौतिक है, और उस इस मत में प्रकृष्ट, प्र मतलब प्रकृष्ट मतलब बहुत अच्छे से संग मतलब आसक्त हैं, फिक्स्ड हैं, कि भाई कोई सच्चिदानंद स्वरूप ईश्वर नहीं है, निर्विशेष ब्रह्म है, और ब्रह्म को ईश्वर आप नहीं कह सकते, ईश्वर एक व्यक्ति होता है। और उस वही ब्रह्म जब भौतिक प्रकृति का आश्रय लेता है तो वही कृष्ण, राम, नरसिंह आदि के रूप में आ जाता है। ऐसा यह मायावादी लोग कहते हैं।
तो यह इतना ज्यादा उसमें चिपके हुए हैं इस बात में कि भगवान, शांत नहीं, भगवान का शरीर असत अर्थात भौतिक यानी कि शाश्वत नहीं है। इस मत में वह प्रकट रूप से संग अर्थात आसक्त रहते हैं। इसीलिए यहाँ पे कहते हैं निरीश्वरवादी कुतर्क मनिष्ठ, उनसे पूछो कि यह शास्त्र में कहाँ लिखा है कि भगवान का स्वरूप भौतिक है। धामना स्वेन सदा निरस्त कुहुकम सत्यम परम धीमहि। प्रथम स्कंद भाग के प्रथम श्लोक में ही बोला जा रहा है कि भगवान अपने स्वरूप से, धामना का एक अर्थ है स्वरूप से, सदा निरस्त कुहुकम, माया को, अंधकार को, तम को सदा ही दूर रखते हैं। ऐसे परम सत्य का मैं ध्यान कर रहा हूं। तो कहां से बात समझ में आ गई कि भगवान माया को स्वीकार करते हैं? कभी नहीं आता। एक भक्त पूछ रहे हैं कि इसका मतलब सारे मायावादी लोग नरक जाएंगे, तो आपका क्या रियलाइजेशन है? या लिखा है ना भगवान, देखिए एक बात समझ लीजिए, जो चीज चिन्मय वस्तु है, स्पिरिचुअल है, उसको भौतिक बोलना और जो भौतिक है उसको स्पिरिचुअल बोलना ये अपराध है। अपराध मतलब राध मतलब संतुष्टि और अप मतलब दूर चले जाना। तो भगवान इससे असंतुष्ट होते हैं। अरे यहां हम लोग बेवकूफ हैं, बता दीजिए कौन व्यक्ति, कह दीजिए कि आप बेवकूफ नहीं है, बुरा मत मानना, लेकिन कह दीजिए कि आप बेवकूफ नहीं है। क्या कहेंगे प्रभु जी कल क्लास में गाली दे रहे हैं आप? अच्छा मैं कह दीजिए कि मैं बेवकूफ नहीं हूँ। नहीं प्रभु आप तो टीचर है, कैसे बेवकूफ? अरे बेवकूफ नहीं होता तो मटेरियल वर्ल्ड में होता। <laughs> ये बताइए, इतना देह, इतना सारा कष्ट, तो जो भी भौतिक जगत में वो बेवकूफी तो है। अपने को देह मानना क्या बेवकूफी नहीं है? लेकिन हम बेवकूफ हैं और हमको बेवकूफ कह दिया जाता तो हम गुस्सा हो जाते हैं, और महाबुद्धिमान होते और तब बेवकूफ कह दिया जाता तब यहाँ कोई सौंदर्य है नहीं, उसमें भी थोड़ा बहुत हो जाता है तो छह घंटा आदमी शीशा देखता है और कहो तुम छिपकली जैसी हो तो चप्पल मारेगी ना माता जी की? नहीं, छिपकली हूँ, अभी देखो काट के बताती हूँ। अब भगवान इतने सुंदर हैं और उनको कहने भैया इनकी आंखें हैं ही नहीं। मान लीजिए कोई व्यक्ति कहे तुम भैया अंधे हो, लूले हो, लंगड़े हो, तो आप ऐसी सभा में जाएंगे, पब्लिक में आपको बोला जाएगा भाई ये लूले आ गए, <laughs> ये इधर लूले आ गए, लंगड़े आ गए, अंधे आ गए, बताइए गुस्सा होगा कि नहीं आदमी? और भगवान के क्या क्या भगवान गुस्सा नहीं आएगा? भाई इतना सुंदर स्वरूप है उनका कि कोई भौतिक तुलना की नहीं जा सकती, और ये हल्ला कर रहे हैं कि इनकी आंख नहीं है, कान नहीं, तो इसलिए इस प्रकार से बातें करने से भगवान असंतुष्ट होते हैं। यहां तक कि प्रकाशानंद सरस्वती जो कि एकदम बढ़िया ब्रह्मचारी थे, ब्रह्मचारी छोड़ दीजिए, वो साठ हजार सन्यासियों के गुरु थे, और उनके प्रति महाप्रभु इतने क्रोधित हो रहे हैं, कहाँ? मायापुर में, नवदीप में, दांत पीस के बोलते हैं कि इसको, इसको मेरे हाथ पैर काट रहा है, इसको मैंने हाथ और इसके शरीर में कोड़ दिया है, इसको समझ नहीं आ रहा है। चैतन्य भागवत में पढ़ाऊंगा आपको मैं, एकदम इतना क्रोधित भगवान हो रहे हैं। तो इस प्रकार की बातें करने वाले निश्चित नरक में जाते हैं। ये नारकीय बुद्धि है। यहां तक कि भगवान का विग्रह जो कि देखने में लग रहा है कि पत्थर है, उसको पत्थर मानना तो व्यक्ति नारक नरक में गिरता है।
मैंने ये नहीं कहा कि भगवान का स्वरूप सच्चिदानंद में नहीं है, लेकिन देखने में लगता है कि पत्थर का बना, वह भी मानना नरक का भाग होता है। और भगवान पर सिद्धांत ही अप्लाई कर देना कि भगवान का स्वरूप भौतिक है, वो तो कहने क्या, फिर तो जाएगा ही, अपराध कर रहा है ना। यमराज जी कहेंगे आओ अपना मायावाद मुझे सुनाओ, लेकिन पिटने के बाद I will hear you but पहले पिटो तुम। देखिए इसमें बहुत गड़बड़ है। एक तो व्यक्ति खुद गलत जा रहा है, और जो लोग बेचारे अच्छा भला भक्ति करते उनको भी गलत लेके जा रहा है। सुना होगा आपने मुहावरा टाइप का, हम तो डूबेंगे सनम आपको भी ले डूबेंगे, लाइक that. वो चुप रहता तो बेहतर रहता, लेकिन न, चुप नहीं होने से यही सारा जहर भारत में फैला हुआ है कि सभी भगवान हैं, है कि नहीं? यही सुना ना आपने? इस्कॉन में आने के अलावा जहां जाएंगे यही हल्ला होगा कि सभी भगवान हैं और तुम भी भगवान हो। एनीवेज, तो यही बात बोलते हैं, निरीश्वरवादी कुतर्क में निष्ठ हैं। नरक भाग भी, नरकगामी जन्म है। नरक भाग मतलब उनको अपने भाग में नरक मिलता है। आप लोग की शायद कभी घर में कुछ प्रॉपर्टी का डिवीजन हुआ होगा कि लड़की को इतना मिलेगा, लड़कों को इतना मिलेगा, या तीन लड़के हैं तो उनको ये मिलेगा वो मिलेगा। तो अब ऐसे लोग जो भगवान के रूप को भौतिक कहते हैं तो उनको क्या संपत्ति मिलेगी? हाँ, आपको ये कुंभी पाक में एक फ्लैट बुक कर दिया जाएगा, यहीं पकते रहिए। सॉरी, कुंभी पाक में एक कढ़ाई रिजर्व कर दी गई है, उसी नरक में पड़े रहिए। नरक भाग भी ऐसे लोग नरक में अपने स्थान, नरक को अपनी पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त करते हैं। क्यों? अनादृत, वे आपको स्वीकार नहीं करते। स्वीकार का मतलब क्या है? आपका अनादर करते हैं। श्लोक याद आ रहा है गीता का? अवजानन्ति माम मूढ़ा मानुषीम तनुमाश्रितम परम भावम अजानंतु मम भूत महेश्वरम। मेरी अवज्ञा करते हैं, मेरी पूजा नहीं करते, मेरा सम्मान नहीं करते, और मुझ यह सोचते हैं कि मैं मनुष्य का शरीर लेकर के इस जगत में प्रकट होता हूँ। देखिए, समझने का प्रयास कीजिए, जिस व्यक्ति का आदर नहीं किया जाना चाहिए उसका भी अगर आदर कर देते हैं तो कोई दोष नहीं माना जाएगा, लेकिन जिसका आदर सर्वथा किया जाना चाहिए, हर तरह से किया जाना चाहिए, उसका बिल्कुल आदर ना किया जाए तो ये बहुत बड़ा अपराध बन जाएगा। इसीलिए यहाँ पे शब्द है अनादृत, भगवान का वह आदर नहीं करते। तस्मै भगवते तुभ्यम नमः अनुविधेमा, उन सच्चिदानंद ईश्वर को, भगवान को मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ। ये शब्द समझ लीजिएगा, टीका में और आसानी से समझ आएगा। नमः अनुविधेमा, अनु मतलब बारंबार, विधेमा मतलब विधान करता हूँ, करता हूँ। मैं नमस्कार का ही बारंबार अनुविधान कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। विधेमा मतलब मैं कर रहा हूँ, करता हूँ। समझ आया? ये यहाँ समझ लेना, टीका में फिर से आएगा। मैं आपकी कोई सेवा करने में सक्षम नहीं हूँ। कौन बोल रहा है ये?
ब्रह्मा जी। अब आप समझिए, जब परम पूज्य राधानाथ महाराज कहते हैं जब किसी भक्त को भगवान की महिमा का थोड़ी भी अनुभूति होती है तो पहली चीज उसके अंदर आती है वो है नम्रता कि मैं बहुत छोटा हूं। यानी कि जिस व्यक्ति के हृदय में अहंकार है कि मैं किसी भी तरह से श्रेष्ठ हूं, उसको भगवान की कोई अनुभूति नहीं हुई। It's very humbling. This statement itself is very humbling. मैं समझा पाया, this is very brilliant statement अगर आप उसको कैच कर पा रहे हैं तो। अगर मैं सोच रहा हूं कि मैं किसी भी तरह से श्रेष्ठ हूं, कोई महान हूं, उसका मतलब है कि भगवान को हम समझे ही नहीं। जो व्यक्ति हमारे सब तरफ है उसकी महिमा हम समझे ही नहीं। और अगर भगवान की महिमा समझेगा तो व्यक्ति नम्र हो जाएगा कि मेरी तो कोई, I have, I am insignificant. लेकिन इज इंटरेस्टिंग, जितना हम यह समझेंगे कि मैं नगण्य हूं, उतना ही भगवान की नज़र में आप बहुत महत्वपूर्ण हो जाएंगे। श्रील रूप गोस्वामी जी जो चैतन्य महाप्रभु के हृदय की बात को भी समझ गए, तो उनको महाप्रभु से चापड़ मारे हल्का सा। महाप्रभु जगन्नाथ रथ यात्रा में एक फिल्मी सॉन्ग, नॉट फिल्मी बट लाइक, मतलब जो लड़की एक लड़के के लिए गाती है, ऐसा सॉन्ग गाते थे। तो सब लोग आश्चर्यचकित थे, ये महाप्रभु क्यों गाते हैं, मैं वही लड़की हूँ, तुम वही लड़के हो। तो <laughs> ऐसा वो गाते थे, महाप्रभु कौन रोके। तो एक बार रूप गोस्वामी वहाँ पे थे और उनने उसको उसी का अर्थ संस्कृत में दूसरा एक श्लोक कर दिया, इसमें समझ में आया कि मैं वही राधा रानी हूँ, तुम वही कृष्ण हो, लेकिन ये, लेकिन यहाँ पे ऐसा, ये मैं, मैं यमुना का तट नहीं है, इत्यादि इत्यादि। तो महाप्रभु और लिख करके उसे खोज दिए अपनी झोपड़ी में। तो महाप्रभु आकर के उसको देखे, उसको पढ़े और बड़े प्रेम से रूप गोस्वामी को हल्का चपत लगाए कि तुम मेरे हृदय की बात को कैसे समझ गए। फिर अन्य भक्तों को दिखाए भी। तो रामानंद राय या स्वरूप दामोदर गोस्वामी को एक व्यक्ति बोलते हैं कि देखिए, आपकी कृपा के बिना कोई आपके हृदय की बात को नहीं समझ सकता। तो उन्होंने कहा हाँ, मैं जब इलाहाबाद में मिले थे, रूप गोस्वामी से इलाहाबाद में, यस इलाहाबाद में मिले थे, जब मैंने इनकी नम्रता देखी तो मैंने स्वयं ही इनके हृदय में शक्ति का संचार किया। दैट मीन्स रूप गोस्वामी जी क्या अनुभव कर रहे हैं, वो तो किसी योग्य नहीं, लेकिन यही रूप गोस्वामी अपने फ्रेम फ्रेम में यही अनुभव कर रहे हैं कि मेरी कोई योग्यता नहीं है, लेकिन ऐसी नम्रता को देखकर ही भगवान आकृष्ट हो जाते हैं और भगवान ऐसे भक्त पर विशेष कृपा करते हैं। इसीलिए तो भगवान ने गीता में क्या कहा, ज्ञान का पहला लक्षण क्या है, अमानित्व, जो अपने सम्मान की अपेक्षा न करे। अदम्भित्व, पढ़ा चुका हूं, तेरहवां अध्याय आप देख लीजिएगा। वेरी नाइस। आप बताइए, क्या आपने आज तक कभी किसी को ज्ञान दिया है या दे पाए हैं जो व्यक्ति सोच रहा हो कि मैं बहुत जानता हूं? I hope this is very clear. एक वक्त यहाँ ट्यूशन पढ़ाते हैं, जो आपके स्टूडेंट आते हैं वो बोलते हैं मैडम हम पहले पढ़ चुके हैं, जो, जो आप पढ़ी हैं ना हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो आप मैडम क्या पढ़ाएंगे उनको?
ठीक है, ओके। तद वै इदम, भगवान आपने वही भुवन मंगल मंगलाया, जगत को चौदह भुवन का मंगल करने के, करने वाला मंगलाय, अपने भक्तों का मंगल करने के लिए ध्यानस में नह दर्शितम त उपासक, आपके उपासक हम लोगों को आपने ध्यान में यह रूप दिखाया है जो कि जगत का मंगल करने के लिए है। मतलब भौतिक रूप नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? भौतिक रूप से किसी का मंगल नहीं हो सकता है। चौदह भुवन के मंगल होने की बात ही क्या है? ओके, मान लीजिए किसी के पास एक फोन है, जो व्हाटएवर, इसमें ब्रह्मलोक के लोग कितने इंटरेस्टेड होंगे? प्लीज रेज हैंड्स। मान लीजिए आप ब्रह्मलोक के निवासी होते तो आप फ़ोन में इंटरेस्टेड होते, तो आप समझ गए इस जगत के ताजमहल में इंटरेस्टेड होते। एनी मटेरियल डैम, कहते हैं any material damn thing they are not interested. इस जगत के किसी हीरो हीरोइन में इंटरेस्टेड होते या तो स्वर्ग के लोग भी इंटरेस्टेड नहीं होंगे, ब्रह्मलोक की तो बात छोड़ दीजिए। तो जो ब्रह्मलोक के लिए भी मंगल करने वाला है रूप, वह भौतिक हो ही नहीं सकता, और वह आपने ध्यान में दिखाया है। तस्मै नमो भगवते अनुविधेम तुभ्यम, इसलिए भगवान मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूं। अब एक प्रश्न आएगा कि भाई ये भगवान का रूप सच्चिदानंद है तो और जगत का मंगल करने वाला है, तो अब ब्रह्मा जी यह क्यों कहते हैं कि बार बार नमस्कार कर सकता हूं? देखिए आगे बताया गया है, ब्रह्मा जी जब भजन कर रहे थे तो उनकी इच्छा क्या थी, बताइए क्या इच्छा थी? वेरी गुड आंसर, सृष्टि करने की इच्छा थी, शुद्ध भक्ति प्राप्त करने की इच्छा नहीं थी। और अभी आप देखना प्रभुपाद के तात्पर्य में, आचार्यों की टीका में बड़ा इंटरेस्टिंग है। कहेंगे आप कहेंगे ब्रह्मा जी शुद्ध भक्त नहीं है क्या? सृष्टि करने की इच्छा शुद्ध भक्ति है। मैं इसको पढ़ करके मैं हिल गया था। सृष्टि करने की इच्छा ही है, सेवा सब कुछ कह लीजिए, लेकिन ऐसा तो नहीं कि भगवान से he wanted to know, he wanted to create, is it not? Yes, it is Krishna service. आचार्यगण बोलते हैं कि एक भौतिक, एटलीस्ट ब्रह्मा जी के रेफरेंस फ्रेम से वैसे मान रहे हैं कि मेरी तो सृष्टि करने की इच्छा थी भगवान, मैं तो सकाम हूं, फिर भी आपने ऐसा सच्चिदानंद स्वरूप दिखाया। तो आप लोग फिर हल्ला करेंगे, अरे जिस व्यक्ति के हृदय में भौतिक इच्छा है वह भगवान के सच्चिदानंद स्वरूप की इच्छा दर्शन कैसे कर सकता है? जी हाँ, आप सही कहते हो, लेकिन भगवान नहीं करा सकते, ऐसे कैसे कह सकते हो? जो भौतिक इच्छा से युक्त है वह भगवान के सच्चिदानंद स्वरूप का दर्शन नहीं कर सकता, ये सत्य है। लेकिन अगर भगवान चाहे तो नहीं करा सकते हैं। और आप आगे देखेंगे दक्ष को भी दर्शन हुआ, और कर्दम ऋषि भक्त हैं लेकिन शादी की इच्छा थी, भगवान विष्णु को देख कहते हैं हमें शादी की इच्छा है। तो शादी की इच्छा तो भक्ति, शुद्ध भक्ति की कौन सी इच्छाओं में आती है?
बड़ा पजलिंग है कि भाई यह कैसे, ये तो अन्याभिलाषता शून्यम नहीं हुआ, है तो कि तो नहीं हुआ, लेकिन आप भगवान को लिमिट नहीं कर सकते कि भगवान नहीं दिखा सकते हैं। तो अब कहने का मतलब ये है कि मैं तो सकाम होते हुए भी आपने ऐसा सच्चिदानंद स्वरूप दिखाया है, इसलिए मैं तो भगवान कृतार्थ हो गया। मेरी कोई, मेरे पास कुछ प्रति, प्रतिदान करने के लिए, प्रत्युपकार करने के लिए मेरे पास कोई सामर्थ्य नहीं, except to pay you obeisances. माता अदिति एक बेटा चाहती थी ताकि वह बलि महाराज को मार दे, तो ये कोई शुद्ध भक्ति हुई? शुद्ध भक्ति तो नहीं हुई। फिर भी भगवान बारह दिन के अंदर उनके सामने प्रकट हो गए थे। अब आगे देखेंगे आठवें स्कंद में। So what I am trying to say is कि भगवान को आप लिमिट नहीं कर सकते हैं कि भगवान भक्तों के सामने प्रकट ना हो। और हम लोग प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हैं, हम लोग के सामने भगवान गिरिराज जी के रूप में, शालिग्राम के रूप में, अपने विग्रह के रूप में, राधा रमन के रूप में प्रकट हैं कि नहीं है? क्या ये भगवान की कृपा नहीं? इसलिए जब भगवान का दर्शन होता है तो भगवान कृपा करते हैं, अतिशय कृपा कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग तो देख भी नहीं सकते ना, वैसे कोई तपस्या कर सकते हैं ना ध्यान कर सकते हैं, फिर भी भगवान ऐसे रूप में हमारे सामने आ रहे हैं जिसको हम देख सकें। हैं वो भगवान ही, प्रतिमा नहीं तुम्ही साक्षात ब्रजेंद्र नंदन। ये भगवान का दया है कि भगवान हम विग्रह के रूप में आ रहे हैं। ये अपने पे भी घटित कर लेना चाहिए, just so that we can serve him. बहुत अच्छा, अभी आप पढ़ेंगे टीका में तो और क्लियर होगा। तो मान लो भगवान कहें कि सब लोग इस रूप को क्यों नहीं आदर करते, तो कहते हैं यह, यह अनादृतो नरक भागवीर असत प्रसंगे। जो लोग आपके इस स्वरूप का अनादर करते हैं, जो चौदह भुवन का मंगल करने वाला है, उसके प्रति कोई आदर भाव नहीं है। तो नरक भाग भीर, वह नरकगामी है। ऐसा क्यों? तो कहते हैं असत प्रसंग ही। वह आप एक अर्थ है आपके स्वरूप को असत मानने के चक्कर में, भौतिक मानने की धारणा के प्रति बहुत अच्छे से आसक्त हैं, वो और कुछ मानना नहीं चाहते। आप देख रहे हो उन लोगों को बोलो कि ईश्वर कौन है? ईश्वर निराकार है। और ये राम और कृष्ण कौन है? ये यही निराकार के स्वरूप प्रकट हो गए। बस सारी कहानी यहाँ पे समाप्त। श्रीधरी, यदि आप कहें कि मेरा यह भी रूप सोपाधिक कहने के कारण अर्वाचीन है, तो इसका उत्तर है कि आपका यह वही रूप है। समझे? भगवान कहें कि मैंने आपको यह रूप अर्वाचीन मतलब अभी दिखाया, अभी नया रूप है। इस कारण से जैसे अभी हम सभी लोग नए नए रूप ग्रहण करते हैं, अर्थात उपाधियों को ग्रहण करते हैं, शरीर को ग्रहण करते हैं, ऐसे मैंने भी यह शरीर ग्रहण करके आपको ये मतलब भौतिक शरीर ग्रहण करके आपको दिखाया है। मान लो भगवान ऐसा कहें तो ब्रह्मा जी कहते हैं नहीं, ऐसा नहीं है। हे जगत के लिए मंगल स्वरूप भगवान, मतलब अगर आपका रूप भौतिक होता तो चौदह भुवनों के लिए वह मंगल स्वरूप नहीं होता। आपने हम उपासकों का मंगल करने के लिए इस रूप का दर्शन ध्यान में कराया है। आप अविज्ञात गति हैं। अविज्ञात गति मतलब जिनके स्वरूप को समझना भौतिकतावादी व्यक्ति के लिए संभव नहीं है।
आप में अपने चित्त, आप में अपने चित्त को लगाने वाले हम लोगों को सोपाधिक दर्शन कराना उचित नहीं है। समझे? जो आपकी तप, आपको प्राप्त करने के लिए तपस्या करके मर रहा है, उसको आप भौतिक रूप दिखाएंगे, उससे क्या ही मंगल होगा बेचारे का, उससे क्या कृतार्थ होगा वो? तो कहते हैं आप ऐसा रूप दिखा ही नहीं सकते, इसलिए आपका रूप भौतिक है ही नहीं। और क्योंकि आपने मुझे आध्यात्मिक स्वरूप दिखाया है अपना, इसलिए अतएव मैं आपको बार बार नमस्कार करता हूं। यदि कहें, भगवान कहें कि इससे क्या हुआ, आप तो आप मुझे नमस्कार करते हो लेकिन बाकी लोग तो नहीं करते हैं, कुछ लोग मेरा अनादर करते हैं, तो इसका उत्तर है कि वे पापी जीव हैं इसलिए अनादर करते हैं और निरीश्वर कुतर्कों को उपन्यस्त करते, उपन्यस्त मतलब प्रस्तुत करते रहते, उपन्यास लिखते रहते हैं अगर ऐसा कहें तो, एक के बाद एक थ्योरी लिख रहे हैं कि कैसे भगवान नहीं है, अतएव वह नरकगामी जीव हैं। क्लियर? सारा दर्शनी देखिए, आप संपूर्ण जगत के लिए मंगलमय हैं तथा हमें मंगल प्रदान करने हेतु जो स्वरूप आप प्रदर्शित करते हैं उसका भौतिकतावादी जन आदर नहीं करते, किंतु मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूं। तुम निर्विशेष ब्रह्म का आश्रय क्यों नहीं लेते? मान लो भगवान कहें तो कह रहे हैं सविशेष रूप। देखिए सविशेष स्वरूप को समझ लीजिए, कई बार इस टीका में आएगा। सविशेष रूप मतलब जिसमें विशेषताएं हैं, आंखें हैं, नाक हैं, कान हैं, ये सभी चिन्मय हैं, स्पिरिचुअल हैं, लेकिन हैं ऐसी विविधताएं हैं। निर्विशेष मतलब जैसी विविधताएं उसमें नहीं होती, केवल प्रकाश स्वरूप है। लेकिन भगवान का जो सच्चिदानंद स्वरूप है उसमें आंखें हैं, कान है, नाक है, इसलिए सब विशेष इस प्रकार की विशेषता उसमें है। तो ये शब्द समझ लीजिएगा, सविशेष स्वरूप का ये मतलब है। यहाँ सविशेष स्वरूप का अर्थ यह नहीं कि निर्गुण ब्रह्म साकार रूप लेकर के आ गया, यह अर्थ नहीं रखा जा रहा है। सविशेष स्वरूप मीन्स जिसमें विभिन्न प्रकार विशेषताओं से युक्त स्वरूप, ठीक है। सविशेष स्वरूप चौदह भुवनस्थ लोक को अर्थ, धर्म, काम एवं मोक्ष का लाभ देने हेतु समर्थ है, एवं साकार स्वरूप के अर्चन से ही यह धर्म आदि लाभ सार्थक होते हैं, मतलब मिलते हैं। किंतु अन्यथा करना व्यर्थ है, क्योंकि निर्विशेष रूप के भजन द्वारा इन फलों की प्राप्ति नहीं होगी। एवं वही साकार स्वरूप मुझे मेरे ध्यान में प्रकट हुआ था, मेरे निराकार ब्रह्म को, मैंने निराकार ब्रह्म को देखा नहीं देखा। बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैंने ध्यान किया और आप मेरे सामने आए और मैं आश्रय लूं निराकार ब्रह्म का। मैं तो आप में अपने मन को एकाग्र किया ना, दिखे आप, शादी आपसे हुई, पति आप हैं, और सेवा हम भूत की करें। <laughs> सिंपल सी बात है। तो मैं निर्विशेष ब्रह्म से क्यों आ सकता हूं? क्लियर समझ में आ गया?
बड़ी सुंदर बात है, बहुत सुंदर बात है कि धर्म, भगवान को स्वयं कहते हैं, मम मम मेरा, मम अर्चनम मम अर्चनम ना गंतुम अन्यथा, मेरा अर्चन, मेरी पूजा कभी अन्यथा जा ही नहीं सकती। श्रद्धानुसारे न फल हेतुकत्वात्, लेकिन श्रद्धा अर्थात इच्छा के अनुसार वह फल का हेतु बनती। तो अब कोई व्यक्ति धर्म चाहता है, अर्थ चाहता है, या कुछ भी काम चाहता है, मोक्ष चाहता है, कुछ भी चाहता है, तो भगवान की सेवा करता है। ये बताइए, बाद में ऐसे लिखना आप कि निर्विशेष ब्रह्म को भोजन कैसे कराएं, तो आप तो ये बोलेंगे गजब हैरान हूँ भगवान, तुम्हें कैसे रिझाऊं मैं, आप भी ब्रह्म मैं भी ब्रह्म, तो ये रोटी भी ब्रह्म, तो ब्रह्म को ब्रह्म को कैसे खिलाऊं मैं। अच्छा, एक सेकंड एक्सरसाइज है, ब्रह्म को आरती कैसे करेंगे, धुआं कैसे दिखाएंगे, वो तो है ही प्रकाश स्वरूप। <laughs> अच्छा, ब्रह्म को दिया कैसे दिखाएंगे, तो आप देखेंगे अर्चन करे कैसे व्यक्ति। ठीक है, ओके। तो कह रहे हैं कि ये निराकार ब्रह्म मेरे उपासना का उद्देश्य नहीं रहा है। अतः सगुण, सगुण मतलब दिव्य गुणों से युक्त, सगुण मतलब भौतिक गुणों से युक्त नहीं। अतः सगुण भगवत स्वरूप अधिक कृपालु हैं। इस प्रकार मैं चिन्मय गुणों के समुद्र, निधि छोड़ दीजिएगा, इस प्रकार मैं चिन्मय गुणों के समुद्र आपके सविशेष स्वरूप को नमः अनुविधेमा अर्थात बार बार प्रणाम ही कर सकता हूँ। मैं आपकी क्या सेवा करने में समर्थ हूँ, यह अर्थ है। अर्थात मैं आपकी सेवा करने में समर्थ नहीं हूँ, मैं तो केवल प्रणाम ही कर सकता हूँ। इस प्रकार से ब्रह्मा जी ने अपनी नम्रता को प्रस्तुत किया है। परंतु हे ब्रह्मा, कुछ लोग कहते हैं कि मेरा यह सगुण स्वरूप सच्चिदानंद नहीं है, अपितु माइक है, एवं इस कारण वे मेरा सम्मान नहीं करते। भाई बहुत सारे माइक स्वरूप घूम ही रहे हैं, टहल ही रहे हैं, तो उनका तो सम्मान नहीं हो रहा है, तो इस प्रकार से भगवान का भी सम्मान नहीं करते। इस पर ब्रह्मा जी कहते हैं नरक भाग भी, अर्थात जो निश्चित नरक में गिरेंगे, तथा प्रसंगई, अर्थात ये प्रसंग, हाँ प्रसंग कह लीजिए, प्रसंगई कह लीजिए, अर्थात जो इस प्रकार के विचारों में लिप्त हैं, मतलब प्रकृष्ट प्लस संग, संग मतलब आसक्ति, जो इस प्रकार के विचार में आसक्त हैं कि वह रूप असत अर्थात मिथ्या है, अथवा जो भौतिकतावादी व्यक्तियों की संगति करते हैं वे इस स्वरूप का सम्मान नहीं करते। मतलब समझने का प्रयास कीजिए, दो प्रकार के लोग, एक तथाकथित आध्यात्मवादी जो भोग में नहीं लगे हैं, लेकिन वह यह मानते हैं कि भगवान का स्वरूप असत अर्थात भौतिक है, नश्वर है। इस विचार में वह बहुत अच्छे से संग अर्थात आसक्त हैं, उसको छोड़ना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे लोग नरक जाएंगे। या असत मतलब जो भौतिकतावादी लोग हैं, जो भगवान के भजन में नहीं लगे हैं, भोगों में लगे हुए हैं, तो ऐसे लोग भगवान की भक्ति करेंगे ही नहीं। बस जैसे अब आप लोग यहाँ कैसे आए, कैसे आए मतलब आपने जूम ऑन किया, कैसे कर लिया, टीवी छोड़ा। अब हम टीवी देखने वालों की ही संगति कर रहे होते तो इस समय हम कथा नहीं सुन सकते थे, इज it not?
एक भक्त हमको बोले कि वो न्यूज़ देख, भाई मैं आइडिया नहीं दे रहा हूँ, लेकिन न्यूज़ देखने में आसक्त हो गए और फिर बोले प्रभु जी जब सूख गया हमारा, मतलब जब सूखा सूखा हो रहा है और अब क्लास में भी नहीं दिख रहे। अद्भुत बात यह कि कई बार लोग थोड़े इमोशनली बोलते हैं, प्रभु जी आप अपनी शरण में रखिए, हमें जाने मत देना, ये वो, तो क्या मैं रबर बैंड से बांध के रखूं? <laughs> बताइए आप लोग अपने देखना कहीं कहीं पा-, हाथ पाँव में कहीं रबर बैंड बांधा हुआ है, चेन डाल के रखूं। रहना या नहीं रहना ये तो <laughs> स्वे-, स्वेच्छा है ना। आप सभी लोग स्वेच्छा से आते हो, अच्छा लग रहा है तो आ रहे हो। अब उस व्यक्ति ने स्वयं ही जब देख रहे हो कि न्यूज़ आदि सुनने से, और ये होता है, न्यूज़ देखे पिक्चर देखेगा तो अब कथा में रुचि नहीं आएगी। असत प्रसंगई, असत लोगों के जो मटीरियलिस्टिक चीज़ें उसमें अगर व्यक्ति आसक्त हो जाएगा तो कैसे कथा में आएगा बताइए। सिंपल सी बात है। तो जो भौतिकतावादी लोगों की संगति कर रहा है उसको भक्ति में रुचि नहीं आएगी, वह अब नरक जाने के लिए मतलब दृढ़ प्रतिज्ञ हो गया, व्यवसायत्मिक हो गया है कि एकमात्र हमारा लक्ष्य है ईस्ट और वेस्ट, नरक इज द बेस्ट. अब कहेंगे भाई हम भगवान का भजन नहीं कर रहे तो नरक में क्यों जाएंगे? देखिए रत्नेश प्रभु, आप बैंक के मैनेजर हैं, आपसे मजाक करते हैं, आप हमारी दोस्ती है। अब आप सुबह ऑफिस में पहुंचे, जाकर के दिन भर भुट्टा खाएं तब <laughs> तो आप बताइए, आप कहेंगे भाई हम भुट्टा ही तो खा रहे हैं। <laughs> नहीं, मान लो भुट्टा खाएं और उधर थोड़ा मस्ती करें और काम ना करें, जिस चीज़ के लिए आपको एक अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको सैलरी मिल रही है, वो ना करें तो वो अपराध है या गलती है कि नहीं है? दंड मिलता, जो भी दंड है वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो यह तो कुछ भी नहीं है। मनुष्य जीवन इतना महत्वपूर्ण है और उसको व्यर्थ की बातों में व्यक्ति वेस्ट करे तो उसके लिए उसको पनिशमेंट मिलता है। इसीलिए कहते हैं नरक भाग भी भवेत्, पर वो लोग नरकगामी हो जाते हैं। ओके, क्रम संदर्भ। यदि भगवान कहें कि यह स्वरूप तो निश्चित प्रकृति के गुणों से युक्त होना चाहिए, तो इस पर ब्रह्मा जी कहते हैं नहीं, यह रूप केवल वही है, तद्वै इदम, ये वही रूप है। वही मतलब अरे वही जो सच्चिदानंद स्वरूप है। इस संबंध में अक्रूर जी की उक्ति है, अन्ये च संस्कृतात्मानो विधिनाभिहितेन ते यजन्ति त्वन्मयास्त्वं वै बहुमूर्तेकमूर्तिकम। और अन्य लोग जिनकी बुद्धि शुद्ध है, संस्कृतात्मानः, जिनका आत्मन अर्थात बुद्धि संस्कृत अर्थात शुद्ध हो गई है, वे आपके द्वारा लागू किए गए वैष्णव शास्त्रों के आदेशों का पालन करते हैं। वे आपके चिंतन में अपने मन को लीन करके आपकी पूजा परमेश्वर रूप में करते हैं, जो अनेक रूपों में प्रकट होता है। श्रीमद् भागवत 10.40.7। देखिए, समझना जरूरी है। यहाँ क्या कह रहे हैं अक्रूर जी, इस 10.40.6 के श्लोक में बोलते हैं, 7 के पहले वाले में, ज्ञान योग के द्वारा लोग भगवान की उपासना करते हैं।
बोलते हैं ऐसा। लेकिन कुछ लोग जिनकी बुद्धि बहुत शुद्ध हो गई है वह भगवान के चिन्मय स्वरूपों की उपासना करते हैं, यानी कृष्ण, राम, गोविंद, नरसिंह। एक बात आप समझ लीजिए, चाहे कोई राम की उपासना कर रहा हो, चाहे कृष्ण की, चाहे नरसिंह की, चाहे वामन देव, किसी भी विष्णु स्वरूप की उपासना करने वाला व्यक्ति दिव्य अवस्था में है। ये बिल्कुल समझ लीजिएगा। यहाँ भेदभाव देखने लगे तो हम तुरंत अपराध करने लग जाएंगे कि व्यक्ति वही हैं। भगवान कृष्ण, भगवान श्री राम में कोई भेद नहीं है। वे व्यक्ति उपासक की टेस्ट के अनुसार भगवान के विभिन्न विभिन्न रूप हैं। हनुमान जी को भगवान श्री राम से ही अच्छे लगते हैं, उसी रूप में भगवान को देखना चाहते हैं। भगवान राम और कृष्ण में कोई भेद नहीं है। तो जो अत्यंत बुद्धिमान लोग हैं वह भगवान को समझते हैं। ये प्लीज समझिए, जिस व्यक्ति को भगवान कृष्ण की, भगवान विष्णु, राम, मतलब विष्णु तत्वों की महिमा समझ में आ रही है, वो महाआत्मा मतलब महामन वाला है। और अगर नहीं विश्वास होता है तो प्रीचिंग करना शुरू कीजिए और आप देखेंगे कि लोगों को नहीं समझ में आता है कि कृष्ण भगवान है। आप में से किसी ने भी अगर प्रचार का थोड़ा सा भी प्रयास किया होगा तो देख रहे हैं कि कितनी विफलता मिलती है, लोगों समझ ही नहीं पाते हैं कृष्ण भगवान है, क्योंकि उनका चित्त दूषित है। इसीलिए यहाँ पे कहा है संस्कृत आत्मानो, जिसका मन पवित्र हो गया है वह कृष्ण को भगवान के रूप में स्वीकार करता है। उसका हृदय इतना बड़ा हो गया है कि भगवान उसमें आ गए। नहीं तो भगवान दरवाजा खोल के देखते हैं, अरे ये तो रूम बहुत छोटा है, बाद में आता हूं मैं भी कई जन्मों के बाद। इसीलिए तो कहा गया कि जो लोग भगवान का नाम जीभ से बोलते हैं, Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, उन्होंने सारी तपस्या कर ली, सारी पवित्र नदियों में स्नान कर लिया, वेद को कई बार पढ़ लिया है और आर्यों के लिए जो भी आवश्यक हो सब कर लिया है। क्यों? क्योंकि जीभ से भगवान का नाम बोल रहे हैं। नहीं तो आप लोग बोलेंगे हरे कृष्णा बोलो और क्या कहेंगे, यह मैं नहीं बोल सकता, ऐ तो कथा आमी बोलते ना पारी, उनको विश्वास ही नहीं होगा। हाँ ठीक है बोलेंगे, राम है नहीं, राम नहीं बोलेंगे, यहां तक कि हराम खोर भी नहीं बोलेंगे। हमारा अनुभव है, हराम खोर भी नहीं बोलेगा व्यक्ति, इसीलिए हराम खोर है वो। <laughs> हराम खोर, राम बोलने से चिढ़ है लोग। एक हम सुने कि कहीं एक व्यक्ति को बोल रहे थे, एक माता जी बता रहे थे, उनके पति बोलते तुमने अगर हरे कृष्णा किया तो या तो हम तुमको मार डालेंगे या तो खुद, या तो खुद आत्महत्या कर लेंगे। हमने कहा ये ऐसा इतना, इतना, इतना बड़ा पाप हो रहा है, इतना व्याभिचार हो रहा है, आपको इतना बुरा लग रहा है। अब देखिए, <laughs> इट इज इनकंसीवेबल ना। आप लोगों से निवेदन है, प्लीज होमवर्क करिएगा। एक व्यक्ति को आप एक माला के लिए कन्विंस कर। गुप्ता जी, एम एल गुप्ता जी, प्रयास कीजिएगा, प्रयास कीजिएगा, अपने रिश्तेदारों को फ़ोन करना, हेलो हम इस्कॉन के कॉल सेंटर से बोल रहे हैं, <laughs> इस्कॉन में आपका स्वागत है, हम आपके हैं इस्कॉन, और आप कृपया Hare Krishna मंत्र बोलिए, तुरंत काट देगा। मेरे एक भाई को बोला मैं, अबे चुप, मतलब कजन था, अबे चुप, फालतू का दिमाग खराब कर रहा है। मैं जा करके <laughs> बन गया होगा बॉस बन, कहते हैं मैं साठ लोगों को जब तक सुबह दो चार गाली नहीं दे दूंगा तब तक मैं संतुष्ट नहीं होता। या क्या मैं भक्ति करने के बारे में बता रहा हूँ, अरे बाप रे इतना बुरा बोल दिया मैंने। तो आप देखेंगे कि नहीं कहते वो। <laughs> तो ये स्थिति है। तो ये मैं क्यों कहता हूँ, जिसका मन पवित्र हो रहा है वह भगवान की महिमा को समझेगा। समझ में आई बात? यद्यपि मैं नहीं कह रहा हूँ, आपके सामने लिखा है कि जो उनका मन पवित्र हो गया है वह भगवान की भक्ति करते हैं। जैसे भगवान ने गीता में कहा, येषाम तु अंतगतम पापम जननाम पुण्य कर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रतः। यस, भक्त कहते हैं कि ये लोग भगवान इस बात को कहते हैं कि जो लोग महापुण्यवान हैं, जिनके सारे पाप नष्ट हो गए हैं, वह बड़ी दृढ़व्रत होकर भगवान का भजन करते हैं। या अन्यथा भी जो सुकृतिवान होते हैं वह भगवान के पास आते हैं, नहीं तो लोग अपने गुरु के नाम का सुमिरन करते हैं। ओके, यद्यपि भगवान विभिन्न रूपों में प्रकट होते हैं तथापि वे एक दूसरे से भिन्न नहीं हैं, तथा यद्यपि वे भगवत स्वरूप लीला के प्रकाशन हेतु भौतिक जगत का आश्रय लेते हैं, आते हैं, तथापि वे उससे बिल्कुल भी आसक्त नहीं होते। भाई भगवान इस जगत में आते हैं लेकिन भगवान किसी वस्तु से आसक्त नहीं होते, वे अपनी लीला को संपादन करने के लिए आते हैं। ठीक है, उसके बाद कहते हैं धामना स्वेन सदा निरस्त कुहकम सत्यम परम धीमहि। अतः मैं उन भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करता हूँ जो भौतिक जगत के भ्रामक रूपों से सर्वथा मुक्त अपने दिव्य धाम में निरंतर वास करते हैं। मैं उनका ध्यान करता हूँ क्योंकि वही परम सत्य हैं। shrimad bhagavatam 1.1.1। धाम का एक और अर्थ होता है उनका स्वरूप। अपने स्वरूप से सदा ही भगवान माया को, कुहक मतलब चीटिंग, माया को दूर रखते हैं। जैसे सूर्य सदा ही अंधकार को अपने से दूर रखता है। कैसे दूर रखता है? अपने स्वेन, धामना स्वेना मतलब अपने तेज से। जैसे सूर्य सदा ही अपने तेज से अंधकार को दूर रखता है, ऐस इसी प्रकार से भगवान इस जगत में भी आते हैं तो भी वह अपने सच्चिदानंद स्वरूप को प्रकट करते हैं। वह अपने तेज से, अपनी आध्यात्मिक शक्ति से अवबोध से अवरोध अवरोध अवरो अवरोध उदय ना, क्या ये भी ना, नहीं, अवबोध था और अवरोध शब्द को प्रभावित कहते हैं कि जो शक्ति भगवान की सदा ही भौतिक शक्ति को निरस्त करती रहती है।
ठीक है, ओके। तो यहाँ पर सब ये सब क्यों समझा रहे हैं कि ब्रह्मा जी कहते हैं कि भगवान का ये जो स्वरूप है यह स्पिरिचुअल है, परंतु तब मैं आपके द्वारा किस प्रकार दृश्यमान हूं? अगर ये पूरी तरह सच्चिदानंद है तो मैं कैसे देख लिया आपको, आ, मैं आपको कैसे दिख गया? मान लो भगवान कहते हैं तो ब्रह्मा जी कहते हैं मैंने ध्यान में आपका दर्शन किया, आपने ध्यान द्वारा प्रदर्शित भक्ति के कारण अपनी इच्छा से ही मुझे दर्शन दिया है। समझ में आया? भगवान पे अपने मन को जब मैंने केंद्रित करने का प्रयास किया तो भगवान ये देखिए कि यह मेरी भक्ति करना चाहता है। जैसे मान लीजिए कोई गुंडा आपके सामने चक्कू प्रदर्शित करे तो वो आपका अहित करना चाहता है ना, वो प्रदर्शित करना चाहता है कि वो आपका अहित करना चाहता है। तो जो व्यक्ति अपने मन को भगवान में लगा रहा है, भगवान के सामने ये प्रदर्शित होता है, not in the wrong sense, not in wrong sense, प्रदर्शनी नहीं लगा रखा है, but it he he indicates to Krishna, भगवान को प्रदर्शित करता है कि मैं आपकी भक्ति कर रहा हूं, भगवान हम पर भी दया कीजिए। Got it? आपने प्रदर्शित किया अपने ध्यान के द्वारा कि आप मेरी भक्ति करना चाहते हो, तो भगवान प्रसन्न होकर अपनी इच्छा से ब्रह्मा जी को दिखाए। ठीक, नेक्स्ट। तो फिर इस विशेष स्वरूप को ही दिखाने का क्या कारण है? यह मतलब भगवान ने यह रूप क्यों दिखाया? तो कहते हैं यह उपासका नाम अर्थात उपासकों की किसी विशेष भगवत स्वरूप की आसक्ति पर निर्भर करता है, एवं उपासकों के मध्य ब्रह्मा जी ब्रह्मांड की सृष्टि की इच्छा से युक्त थे। अब समझिए, भगवान के जिस जिस स्वरूप पे भक्त ध्यान करता है उस उस स्वरूप की, उस सच्चिदानंद स्वरूप को भगवान प्रकट करते हैं। जैसे कि इसको बंद कर दीजिए, जैसे कि हनुमान जी भगवान श्री राम में आ सकते हैं, तो जो, जो भक्त भगवान कृष्ण में आ सकते हैं तो भगवान अपने सच्चिदानंद कृष्ण स्वरूप को ही उनके सामने प्रकट करेंगे। जैसे देखिए राधा रानी जब कुरुक्षेत्र में जाती हैं तो वह कृष्ण को देखती हैं, भगवान कृष्ण को देखती हैं, लेकिन किस रूप में? यदुकुमार के रूप में। राधा रानी यदुकुमार के रूप में नहीं देखना चाहती हैं, वह तो ब्रजेंद्र नंदन ब्रजे ब्रज बिहारी कृष्ण को ही देखना चाहती हैं। इसलिए उस यदु, यदुनंदन स्वरूप को देखकर राधा रानी को प्रसन्नता नहीं होती है। मैं समझा पा रहा हूं? हर भक्त का एक विशेष संबंध होता है, उसी रूप में वह भगवान को देखना चाहता है तो उसको वह दिखाते हैं। जैसे कि हम लोग ना अर्जुन और विश्वरूप गलत बोले आप, भीष्मदेव और भगवान श्री कृष्ण, भीष्मदेव के सामने भगवान चतुर्भुज रूप में हैं, आप लोग सुन चुके हैं प्रथम स्कंद में, लेकिन उनको कौन सा रूप याद आ रहा है? पार्थ सके रतिर ममास्तु, जो पार्थ के सखा हैं, जो उनका रथ हाँक रहे हैं, उसी रूप में भीष्मदेव की आ सकती है। वो यद्यपि भगवान कृष्ण सामने हैं, लेकिन उनका जो मन है वो उसी रूप में जा रहा है। आपने कहा कि कृष्ण और विश्वरूप बिल्कुल गलत, अर्-, सॉरी अर्जुन और विश्वरूप, अर्जुन विश्वरूप को अपने लिए नहीं देखना चाहते थे, वह इसलिए देखना चाहते थे ताकि ये स्थापित हो जाए कि कृष्ण भगवान है।
नहीं तो वो कहते क्यों कि हाँ इसको हटाइए, इसको हटाइए, इसको हटाइए, सौम्य वपु महात्मा, सौम्य वपु दिखाइए। दृष्टुत मानुषम रूपम तव सौम्यम जनार्दनम इदानीम अस्मि संवृतः सचेत प्रकृतिम गतः। आपके सौम्य वपु को देख करके मैं अभी ठीक हो गया हूं। तो भगवान कृष्ण के सौम्य मनुष्य वपु को अर्जुन देखना चाहते हैं, विश्व रूप को नहीं देखना चाहते। हाँ, समझ गए बात, ठीक है। अच्छा, अब एक प्रश्न है कि यह रूप क्यों दिखाया? देखिए वह रूप कैसा था, पिछले श्लोकों में हमने सुना था विश्व सृजम गर्भोदकशायी विष्णु स्वरूप जो है भगवान का, वह विश्व की सृष्टि करने वाला है। और ब्रह्मा जी क्या चाहते हैं? विश्व की सृष्टि करना चाहते हैं, इसलिए भगवान को, ब्रह्मा जी को उन्हें गर्भोदकशायी विष्णु स्वरूप दिखाया। ठीक, नेक्स्ट। ब्रह्मा जी में सृष्टि करने की इच्छा थी, फिर भी भगवान के इस प्रकार के अपने दर्शन देने के उपकार के अनुसंधान के द्वारा भगवान को प्रति, भगवान के प्रति, भगवान का, सॉरी, भगवान का होना चाहिए, भगवान का प्रत्युपकार करने में असमर्थ होने पर ब्रह्मा जी केवल भगवान को प्रणाम कर रहे हैं। समझे? भगवान की, सॉरी, ब्रह्मा जी की सृष्टि करने की इच्छा थी, भगवान जान रहे थे, भगवान ने रूप दिखाया। तो सृष्टि की सेवा है और वो करेंगे भी, लेकिन इतना कृतार्थ अपने को उस समय अनुभव कर रहे हैं, भगवान के स्वरूप को देख करके कहते हैं कि भगवान आपने इतना उपकार दिया है, इतना उपकार किया है मेरे स्वरूप का दर्शन करा के कि मैं आपकी क्या ही सेवा कर सकता हूँ, मैं तो केवल आपको प्रणाम कर सकता हूँ। यद्यपि वो जानते हैं, वो जान गए हैं कि उनकी सेवा क्या है, सृष्टि की सेवा है, लेकिन इतना कृतार्थ अनुभव करें। मैं समझाता हूं आपको, कभी ऐसा हुआ कि आपने, आपको किसी ने बहुत बढ़िया प्रसाद खिलाया हो? ये लोग बेचारों को कोई सेवा किया ही नहीं लगता। ओ, साधु बनना चाहिए था आप लोग को, ठीक है। तो कभी-कभी किसी भक्त के घर में जाते हैं, इतना अच्छा प्रसाद खिला देते हैं कि व्यक्ति सोचता है कि मैं इसका प्रतिदान कर ही नहीं सकता, I can only say thank you. कभी ऐसा हुआ है आप लोगों के संग? ओहो बेचारे सूखा सूखा माल खाते हैं <laughs> नहीं खाते। साधु बनना चाहिए था आपको, साधु लोगों को बड़ा अच्छा खाने को मिलता है। एक बार हम जब ब्रह्मचारी आश्रम में थे और हम गए थे वहाँ पे एक गांव में गए थे, तो हमारे संग कुछ दो गृहस्थ भक्त भी चले हमारे संग प्रसाद पाने, तो खूब बढ़िया से खिलाया गया। तो कहते हैं अरे इतने प्रेम से तो पत्नी भी नहीं खिलाती है, उनकी पत्नी मतलब जो भी खूब सारे आइटम मिला खिलाया ऐसे करके। तो he was feeling some kind of gratitude कि इतना अच्छा खिलाया। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जनरली अगर बहुत अच्छा खाने को मिले तो व्यक्ति कृतार्थता का अनुभव करता है कि बहुत अच्छा खिलाया। तो मन में ये आता इतना अच्छा खिलाए हैं, मैं इनका क्या, बस thank you बोल सकता हूँ। तो यही ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि मैं भगवान आपकी ऐसी मैं क्या सेवा करूं जो आपने मुझे उपकार किया इसका मैं प्रत्युपकार कर सकूं। भाई अस्सी में सुख तो दे देना ब्रह्मा जी को अपना दिव्य स्वरूप दिखा करके, अब इसके बदले में मैं क्या सेवा कर सकूंगा आपकी। तो इसलिए कह रहे हैं मैं तो भगवान आपका केवल नमस्कार ही कर सकता हूँ। अगर आपको याद हो तो इसी प्रकार की बात माता कुंती ने भी कहा था।
हे भगवान, मैं तो स्त्री हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ, मैं तो केवल आपको बारंबार नमस्कार ही कर सकती हूँ। ये बहुत बड़ी सेवा है भगवान की। तो ये ब्रह्मा जी नम्रता में ऐसा कहते हैं। तत्पश्चात ब्रह्मा जी बहिर्मुख भौतिकतावादी व्यक्तियों की निंदा करते हैं। कहते कैसे करते हैं? असत प्रसंगई, अर्थात आपका सम्मान उन लोगों के द्वारा नहीं किया जाता है जो कुतर्क द्वारा यह सोचते हैं कि आपका स्वरूप अज्ञान द्वारा निर्मित है। असत मतलब अज्ञान द्वारा निर्मित है, इसमें वो आसक्त हैं। अब आप निंदा ब्रह्मा जी को कह रहे हैं, कह रहे हैं कि देखो मैं देवताओं का भी देव हूँ। ब्रह्मा जी हैं, उनको भी आदि देव कहा जाता है। और जिस व्यक्ति ने मुझे कृतार्थ कर दिया, ब्रह्मा जी कृतार्थ कर दिया, वो व्यक्ति कितना सम्माननीय होगा। तो व्यक्ति को सोचना चाहिए कि जिस व्यक्ति ने, जिन भगवान ने ब्रह्मा जी को कृतार्थ कर दिया, वो उनकी शक्ति कितनी अधिक होगी और उनका अनादर करते हैं, इसलिए नरक निश्चित जाना होगा उनको। बाल प्रबोधनी, आप सर्वथा समर्थ हैं एवं परम कृपालु हैं, तो इसलिए हम जो आपके उपासक हैं उनको आपके द्वारा किसी प्राकृत स्वरूप के प्रदर्शन के द्वारा प्रताड़ना उचित नहीं। मतलब इतनी मेहनत करें और आप कोई भौतिक रूप दिखा दें तो हमको बहुत दुख लगेगा। जैसे अगर किसी ने कंपटीशन की तैयारी की हो और बेचारे को एकदम एकदम घटिया रैंक मिले तो करे यार इतनी मेहनत करी और ना कुछ मिला नहीं, या खूब पढ़ाई करी और नौकरी मिली ही नहीं, तो वह प्रताड़ित हो जाता है, वह दुखी हो जाता है। इतनी मेहनत करी और क्या कहते हैं उसको, खोदा पहाड़ और निकली चुहिया। तो उसी तरह से यहाँ पे कहते हैं कि आपके उपासक हैं, आप तो कृपालु हो, आप अपने उपासकों को निराश कर ही नहीं सकते उन्हें भौतिक रूप दिखा करके, ये उचित नहीं। इसलिए यह है, इसलिए भी आपने यह सच्चिदानंद स्वरूप ही मुझको दर्शन कराया है। ऐसा कहते हुए ब्रह्मा जी भगवान को नमस्कार कर रहे हैं। हे विश्व मंगल रूप, आपने अपने उपासकों के मंगल अर्थात अभ्युदय, मतलब उनका उत्थान हो, उसके लिए वही वेदांत प्रसिद्ध सच्चिदानंद स्वरूप को ही ध्यान में प्रदर्शित कराया है। मतलब भगवान का स्वरूप सच्चिदानंद है, ये कहाँ प्रसिद्ध है? ये जगत में नहीं लोगों को मालूम है, यह वेदांत को जो पढ़ते हैं, जो शास्त्र जानते हैं, वह जानते हैं। इसलिए आपका प्रत्युपकार करने में असमर्थ होने के कारण मैं आपको केवल बारंबार नमस्कार ही कर सकता हूं। आप प्रत्युपकार करने में असमर्थ क्यों हैं? क्योंकि हे भगवान, ऐश्वर्य आदि गुणों से परिपूर्ण होने के कारण आप निरपेक्ष हैं, इसलिए कहते हैं भगवते। इस श्लोक में भगवते शब्द आया था। तस्मै नमो भगवते, ऐसे था इस तरह से ना, मतलब इसी तरह से श्लोक है। भगवते मतलब जो षड ऐश्वर्यपूर्ण है, जिसका जो भोजन किया हुआ है उसको, उसका प्रतिकार आप, सॉरी प्रत्युपकार आप भोजन देकर कर सकते हैं। जो भूखा हो उसका प्रत्युपकार कर सकते हो, जो प्यासा हो उसको जल दे सकते हो, जिसके पास ज्ञान ना हो उसे आप पढ़ा सकते हो, अग्रीड। लेकिन जिसके पास सारा ज्ञान, सारा धन, सारा बल है, उसका क्या प्रत्युपकार करेंगे? समझ में आ गया? इसलिए कह रहे हैं भगवान मैं तो केवल आपको प्रणाम कर सकता हूं, मैं आपको कोई प्रत्युपकार नहीं कर सकता। Got it?
ये लोग समझ भी रहे हैं। I hope this is easy. यदि ऐसा है तो सब लोग मेरे ही भजन क्यों नहीं करते? आप कर रहे हो तो बाकी क्यों नहीं करते? तो कहते हैं कि जो नरक में अवश्य गिरने वाले हैं ऐसे लोग ही आपका अनादर करते हैं, जो वैकुंठ में ही जाने वाले हैं वह तो आपका आदर करते हैं। सुनाई पड़ा? लेकिन जो नरक में ही जाने वाले हैं वह आपका अनादर करते हैं। कथा भगवान की चल रही है तो जो कथा का अनादर करके दुनिया की बातें सुन रहा है वो क्या कर रहा है? वो नरक जाने की ही बात कर रहा है। वह नरक के भागी क्यों होते हैं? क्योंकि असत प्रसंग, ये भी तीन अर्थ लेंगे। असत अर्थात नरक के हेतु निषिद्ध शब्दादि विषयों में प्रकृष्ट संग अर्थात आसक्ति उनकी होती है, ये अर्थ। मतलब ऐसे शब्द रूप रस गंध जो कि निषिद्ध हैं, सिनेमा सॉन्ग या व्हाटएवर फिल्मी व्हाटएवर, जो भी भगवान से इतर जो भी शब्द रूप रस गंध हैं उनका निषेध किया गया, वो नहीं ग्रहण करना चाहिए। वो ही उसमें वह आसक्त हैं, उसी को करेंगे। भगवान की कथा को सुनना, नाम जप करना, इसमें कोई रुचि नहीं। शराब पिएंगे, उसका निषेध है, और कहो कि चरणामृत तो इससे क्या होगा? प्राणायाम का <laughs> प्राणायाम नहीं करेंगे, लेकिन प्राणायाम कोई भक्ति नहीं है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ सांस नहीं लेंगे लेकिन सिगरेट पियेंगे। कहो सिगरेट पीने से क्या फायदा है? वेल, प्राणायाम भक्ति नहीं है। <laughs> जस्ट हम सेइंग कि गलत ही काम करेंगे, कहने का अर्थ है। तो ये हुआ। दूसरा अर्थ क्या है? अथवा असत अर्थात दुष्ट भगवत विषय विमुखों, सॉरी भगवत विमुख विषयों में आसक्त लोगों से प्रकृष्ट रूप से जो संग करते हैं, जो भगवान की बात करना ही नहीं चाहते उन्हीं से वो बात करना चाहते हैं, तो ऐसे लोग नरक करेंगे। अथवा यह भगवत रूप असत अर्थात भौतिक है, इस प्रकार का जिनका प्रकृष्ट संग अर्थात अभिनिवेश जिनका है वह लोग, मतलब जो इसी धारणा में लगे हुए कि ईश्वर निराकार है और ये जो रूप है वो भौतिक है, तो ये सब नरकगामी होने वाले। तात्पर्य हम पूरा पढ़ के ही रुकने वाले हैं। जहां तक परब्रह्म के साकार तथा निर्विशेष रूपों की बात है, उनके साकार रूप भगवान द्वारा समस्त ब्रह्मांडों के मंगल हेतु विभिन्न स्वांशों के रूप में प्रदर्शित किए जाते हैं। स्पष्ट है लाइन। भगवान के साकार रूप की पूजा ध्यान द्वारा परमात्मा रूप में की जाती है, किंतु निर्विशेष ब्रह्म ज्योति की पूजा नहीं की जाती। मैं नहीं समझ रहा कि आज तक कोई समझ पाया है कि ब्रह्म की उपासना कैसे करते हैं। आज हम लोग तीसरे स्कंद में पहुंच गए हैं, गीता के तेरहवें अध्याय में पढ़ चुके हैं, नहीं समझ में आता कि ब्रह्म की उपासना कैसे होती है, बहुत डिफिकल्ट है।
जिन्हें भगवान के निर्विशेष रूप की आसक्ति है, चाहे वह ध्यान में हो या अन्यत्र, वे सब नरकगामी होते हैं। जैसा कि Bhagavad Gita 12.5 में कहा गया कि निर्विशेषवादी व्यर्थ ही संसारिक मानसिक चिंतन में अपना समय बर्बाद करते हैं, क्योंकि वे सत्य की अपेक्षा मिथ्या तर्कों में आसक्त रहते हैं। अतएव यहाँ पर ब्रह्मा ने निर्विशेषवादियों की संगति की निंदा की। अब एक बहुत बड़ा झगड़ा हो जाएगा। झगड़ा क्या है? वदंति तत्तत्व विदस तत्वम यज ज्ञान मद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। मनुष्य जीवन को तत्व जिज्ञासा के लिए ही लगाना चाहिए, ये भागवत में कहा गया है। जीवस तत्व जिज्ञासा या न न यश्चेह यह कर्म भी करके और कोई कर्म नहीं करना चाहिए, जीव को केवल तत्व जिज्ञासा करनी चाहिए। तो अब एक विरोध बन रहा है कि अरे यहाँ तो लिखा है कि जो निर्विशेषवादी हैं वो नरक में जाएंगे, तो यानी कि जो ब्रह्म की जिज्ञासा कर रहा है वो नरक में जाएगा। और 12.5 में भी जो है भगवान यह तो नहीं कहते हैं कि भगवान यह कहते हैं क्लेशोधिकतरस्तेषाम अव्यक्तासक्त चेतसाम अव्यक्ता ही गतिर दुखम देहवद्भिर्वाप्यते। जो आसक्त है निर्विशेष में उसके लिए प्रगति मुश्किल है। और अगला श्लोक क्या कहते हैं? सर्वभूते तेरा तो 12.6 देखिएगा, भूल रहा हूं। वो कहते हैं कि वो लोग अंततोगत्वा मुझे ही प्राप्त करते, तो भगवान यह तो नहीं कहते कि नरक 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 प्राप्त करते हैं। 12.6 में क्या है बताया गया? हाँ नहीं नहीं इससे पहले वाला में देखिए जरा, ना ना इससे पहले वाला देखिए 12.5 में, 12.45 में ऐसे था ना, 5 में दिखाइए। 5 में कहते हैं सन्नियम इंद्रिय ग्रामम सर्वत्र समबुद्धया ते प्राप्नुवन्ति मामेव सर्वभूते हिते रताः। 5 में नहीं प्रपात करें, यहाँ पे 12 पॉइंट कौन सा था यहाँ पे 12.5 प्रभुपाद ने कोट कहा है कि 12.5 में तो भक्ति के बारे में बता रहे हैं, 12.4 होना चाहिए 3 4 में। एनी how यहाँ पे थर्ड और फोर्थ में कहा गया है ये तो अक्षर मंदिर द्वेक्षम अव्यक्तम परिपासिते सर्वत्र गम अचिंत्यम च कूटस्थम अचलम ध्रुवम सन्नियम इंद्रिय ग्रामम सर्वत्र समबुद्ध्या ते प्राप्नुवन्ति व मामेव सर्वभूत हिते रता। तो पॉइंट यहाँ पे कहा गया है देखिए कि जो लोग निर्विशेष ब्रह्म में आ सकते हैं उनके लिए प्रगति मुश्किल है, लेकिन करते करते वह भगवान की प्राप्ति करते हैं, वो बात वहां पे समझाई गई थी। लेकिन देखिए समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ किन ज्ञानियों की बात कर रहे हैं? जो लोग ब्रह्म की उपासना करते हैं और भगवान के बारे में कुछ नहीं क्या जानते, कोई कमेंट नहीं करते हैं, तो वह लोग नरक नहीं जाते हैं, उन्हें ब्रह्मवादी कहा जाता है। लेकिन जो लोग यह कहते हैं कि ब्रह्म ज्योति से कृष्ण आए हैं, वह भगवान की प्राप्ति नहीं करते हैं, भगवान के प्रति अपराध करते हैं और इस कारण से नरक में जाते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, बहुत ध्यान सुन लीजिए।
जो यह कहता है भैया, जो भगवान के ब्रह्म ज्योति की उपासना कर रहा है, ब्रह्म उपासना कर रहा है, वह व्यक्ति नरक नहीं जाता। ये shrimad bhagavatam का वक्ता कौन था पहले? परिनिष्ठो तो नैर्गुण्य उत्तम श्लोक लीलया, निर्गुण ब्रह्म में ही आसक्त थे शुकदेव गोस्वामी, लेकिन वह मायावादी नहीं थे। वह यह नहीं कह रहे थे कि कृष्ण का स्वरूप भौतिक है, कृष्ण के प्रति अपराध नहीं कर रहे थे, ब्रह्म की उपासना कर रहे थे, ब्रह्म को पकड़ रहे थे, जगत को नहीं पकड़ रहे थे, कृष्ण को भी नहीं पकड़ा था। कृष्ण को नहीं जानना, इसका मतलब यह नहीं है कि वह अपराध कर रहा है। भाई ज्ञानी भक्त, ज्ञानी का मतलब यह भी है कि जो निर्विशेष ब्रह्म की उपासना कर रहा है, ये भी एक, एक अर्थ लिया गया है। तो ऐसा व्यक्ति नरक नहीं जाता है, लेकिन जो लोग अज्ञान में हैं और वह कहते हैं कि भगवान का स्वरूप भौतिक है, वह व्यक्ति मायावादी कहलाते हैं। ब्रह्मवादी और नॉट मायावादी। ब्रह्मवादी जो है वह ब्रह्म की उपासना कर रहा है, लेकिन भगवान को वो भगवान के स्वरूप को माइक नहीं कह रहा। भाई ज्ञान योग भी तो एक योग है, ज्ञान योग से व्यक्ति नरक नहीं जाता है ना, उसके द्वारा वह आत्मा का अनुभव करता है, ब्रह्म का अनुभव करता है। समझ पा रहे हैं, बैलेंस कर पा रहे हैं? ओके। तो ऐसे निर्विशेषवादी जो भगवान के स्वरूप की निंदा करता है वह नरकगामी होता है। भगवान के समस्त स्वांश समान रूप से शक्तिमान होते हैं, जैसे कि ब्रह्म संहिता में पुष्टि की गई है। दीपार्चिरेव हि दशांतरमभ्युपेत्य दीपायते विवृत हेतु समान धर्मा यस्तादृगेव हि च विष्णुतया विभाति गोविंदमादि पुरुषं तमहं भजामि। भगवान भगवान अपना विस्तार उसी तरह करते हैं जिस तरह अग्नि की लपटें एक के बाद दूसरे में करती हैं। यद्यपि आदि ज्योति अर्थात श्री कृष्ण को परम पुरुष गोविंद के रूप में स्वीकार किया जाता है, किंतु राम, नरसिंह तथा वराह जैसे अन्य सारे विस्तार इत्यादि भगवान के समान शक्तिशाली होते हैं। ऐसे समस्त विस्तार दिव्य होते हैं। इसको समझिए, सभी लोग एक उदाहरण से समझ जाएंगे। दिवाली में आपने दीपक जलाए होंगे, तो आप एक दीपक जला लेते हो और उस दीपक से बहुत सारे दीपक जलते हैं, कैंडल जलती हैं, लेकिन वो सारी एक समान ही शक्तिशाली होती हैं। उसी फिर भी एक कैंडल मूल है। उसी प्रकार से जितने भगवत स्वरूप हैं वो सब भगवान से अभिन्न हैं, लेकिन भगवान कृष्ण का स्वरूप मूल स्वरूप है, उसी पर सारे भाग, अन्य भगवत स्वरूप आश्रित हैं, ये कहा जा रहा है। लेकिन यह नहीं सोचना चाहिए कि भगवान श्री राम की शक्ति भगवान कृष्ण से अलग है। अलग होगी ही कैसे, वो है ही वही व्यक्ति। लेकिन भगवान का ऐसा सामर्थ्य है कि एक ही समय वो अलग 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 विस्तारित करते हैं। अभी आप देखो, मैं यहाँ एक दो तीन चार, चार भक्त मेरे सामने बैठे हैं, उन्हें कथा सुनाई पड़ रही है, और आप सब लोगों को, आप लोग सब मुझसे सुन रहे हैं ना?
जम्मू कश्मीर में सुनाई पड़ रहा है ना, मैं ही मैं ही पढ़ा रहा हूँ ना, जम्मू कश्मीर में एक ही साथ, और जयपुर में और और कहाँ, होडल में एक साथ सबके साथ हूँ कि नहीं हूँ? प्लीज़ रेज हैंड जिस कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कह दे कि वह मेरे से क्लास नहीं पढ़ रहा अभी। हम्म देखो कोई चैंपियन। अब आप देखिए, जब मेरे पास इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से ऐसा सामर्थ्य है कि एक ही जगह बैठकर इतने शहरों में, बिहार में, कहाँ कहाँ एक ही जगह अपने को विस्तारित कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। ऑल्दो ये मेरी शक्ति नहीं है, टेक्नोलॉजी की शक्ति है, लेकिन कर तो रहा ही हूँ ना। और मुझे भी पूरा विश्वास है कि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, जबकि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ कि आपकी फ़ोटो को देख रहा हूँ। हम्म, तो आप लोग तो जादू लोग हैं, देखो आपने अपने को विस्तारित किया हुआ है और मैं भी अपने को विस्तारित किया। और एक और अभी आप लोग ट्राई कर सकते हैं, एक स्मार्टफोन से भी ज्वाइन कर लीजिए तो आप दो रूप में दिखेंगे। तो दो रूप अलग हैं या वही हैं? समझ में आ गया ना? जिस जितना भी मेरे पास ज्ञान है, जो ज्ञान मैं यहाँ दे रहा हूँ भक्तों जो मेरे सामने है, वही आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो जब हमारे पास ऐसी शक्ति हो सकती है तो भगवान तो अनंत रूप से शक्तिशाली हैं, वो एक ही समय में अलग अलग जगह अलग अलग स्वरूप में विस्तारित कर सकते हैं। ओके, यस। और वो सारे दिव्य हैं। श्रीमद् भागवत के प्रारंभ में स्पष्ट किया गया है कि परम सत्य परब्रह्म भौतिक स्पर्श से नित्य अकलुषित रहते हैं। धामना स्वेन सदा निरस्त कुहकम सत्यम परम धीमहि। भगवान के दिव्य राज में शब्दों तथा कर्मों का इंद्रजाल नहीं है। भगवान के सभी रूप दिव्य होते हैं और ऐसे प्रदर्शन सदा समान होते हैं। एक बात छूट गई, शब्दों तथा कर्मों का इंद्रजाल नहीं है। तुम्हारा नाम रवि है, ये जाल हुआ कि नहीं? क्या जीवात्मा का नाम रवि है? बोलो बेटा पापा है, मैं तुम्हारा पापा हूं। तो जहां दस दस हजार बार बोला तो मानने लगते हैं कि पापा, तो शब्दों का जाल हुआ कि नहीं? और कर्म भोग करते रहते हैं तो यही मानने लगते हैं कि हम ये देह हैं। गॉट it? इस तरह का जाल भगवान के धाम में नहीं है। भगवान के सभी रूप दिव्य होते हैं और ऐसे प्रदर्शन सदा समान होते हैं, मतलब सभी दिव्य होते हैं। किसी भक्त को प्रदर्शित भगवान का कोई विशेष रूप लौकिक नहीं होता, भले ही भक्त में भौतिक इच्छा शेष हो। अब समझ में आया? कोई भक्त जरूरी नहीं है कि पूर्णतया शुद्ध होगा तभी भगवान का दर्शन होगा। भाई आप लोग मंदिर आते हो, मान लो iskcon vrindavan आए तो कृष्ण बलराम के दर्शन की, तो आप यह तो नहीं कह सकते कि आपका हृदय पूरी तरह शुद्ध हो गया है, तो भगवान को नहीं देखते हैं क्या? Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, नाम के रूप में हमारे जीभ पे आ रहे हैं भगवान। हमारी क्या भौतिक इच्छा समाप्त हो गई है? हमारी भौतिक इच्छाएं समाप्त होंगी तो भगवान का अनुभव अलग प्रकार का होगा, बट आप यह नहीं कह सकते कि नाम भगवान नहीं है। Is it okay? जी।
भले ही भक्त में भौतिक इच्छा शेष हो, न ही वह भौतिक शक्ति के प्रभाव के कारण प्रकट होता है, जैसा कि निर्विशेषवादी मूर्तवश मानते हैं कि माया के द्वारा भगवान का स्वरूप प्रकट होता है। ऐसे निर्विशेषवादी जो भगवान के दिव्य रूपों को भौतिक जगत की उपज मानते हैं, निश्चित रूप से नरकगामी होते हैं, क्योंकि भगवान के प्रति अपराध करते हैं। कुछ भक्तों ने कहा है, इसको मैं देख लेता हूँ। कुछ तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, हम अपने गुरु का नाम जप करते हैं ऐसा कहते हैं, यस, वो नाम उच्चारण नहीं करेंगे कृष्ण का। यदि कभी किसी भक्त का मन श्याम सुंदर में लगे और कभी चैतन्य महाप्रभु में लगे, तब श्री कृष्ण चैतन्य Radha Krishna नहीं अन्य। आंसर हो गया। क्लेशो दिक्कत, हाँ ठीक है। क्या इनोसेंसी में भी कोई व्यक्ति निराकारवाद एक्सेप्ट करके उसे फॉलो कर सकता है? क्योंकि ऐसे लोग भी देखे जाते हैं जो भगवान के प्रसाद का सम्मान करते हैं, अगर उनको दिया जाए तो पर, तो पर कहते हैं भगवान निराकार है। हाँ, वो मिक्स्ड में है, मतलब भगवान के प्रसाद का वह सत्कार करते हैं, लेकिन वो मानते हैं कि अंततोगत्वा वह निराकार है। तो ऐसे लोग का मिक्स्ड है, मतलब प्रसाद ग्रहण कर रहे तो नरक तो नहीं जाएंगे, लेकिन अब उनको थोड़ा शुद्धिकरण में समय लगेगा, ये बात है। भगवान के विविध रूपों में विविध कॉन्शियसनेस होती है क्या? विविध मीन्स what? विविध मीन्स what? अच्छा प्रश्न है। भग-, हम लोग अलग अलग रूप, हम लोग अलग अलग रूप हैं, हम लोग अलग अलग चेतना है, तो क्या भगवान की भी अलग अलग चेतना होती है? What is answer? What is obvious answer? No, वो वही व्यक्ति है। जैसे आप बृहत भागवतामृत में देखेंगे कि जब गोप कुमार वैकुंठ पहुंचते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब उनका तो भगवान के प्रति साख्य भाव है, तो उन्हीं का है कि कृष्ण का भी है? कृष्ण का भी है। तो कृष्ण विष्णु स्वरूप में वहां पे हैं, तो वह उनका आलिंगन करना चाहते हैं वैकुंठ के पास, कहते हैं, ये सब नहीं चलता यहाँ पे, ये सब नहीं चलता है। तो कृष्ण भी उनको आलिंगन करना चाहते हैं, क्योंकि साखी, साख्य, साख्य भाव है उनका गोप कुमार के प्रति। लेकिन उस समय अब वातावरण ऐसा है कि अपने को थोड़ा सा संवरण कर लेते हैं। वही कृष्ण है, वही कृष्ण है विष्णु स्वरूप में, वही कृष्ण है भगवान श्री राम के रूप में, वो अलग नहीं है। अद्वैतम अच्युतम अनादिम अनंत रूपम। भग-, अ, श्रीमान मुकुंद दत्त प्रभु प्रभुपाद जी के शिष्य बड़े सुंदर बात कहते हैं कि भक्तों के लिए यह स्वीकार करना कि राम और कृष्ण अलग अलग स्वरूप है, ये कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत यह है कि वो एक ही रूप है, क्योंकि ये भगवान, ये अद्भुत है, भगवान अद्भुत तरह से कार्य करने, वराह देव हो चाहे कोई भगवान के स्वरूप हो, वो सब भगवान ही हैं। पहले कहा गया कि ब्रह्मा जी कृष्ण को द्विभुज रूप का दर्शन किए, और अभी कहा जा रहा है कि वे भगवान को गर्भोदकशायी विष्णु के रूप में दर्शन किए। ऐसे इसको कैसे समझें? इसको मैं नहीं समझा सकता क्योंकि मैं भी नहीं समझ पाया। मुझे लग रहा था कि कोई मुझे पकड़ेगा कि नहीं पकड़ेगा। <laughs> हम भी यही जो आप प्रश्न कर रही हैं, हम भी अगर प्रश्नकर्ता होते तो यही प्रश्न करते कि पिछले, तो मैं ऐसा कहूंगा, पिछले अध्याय में कृष्ण स्वरूप को दिखाया, इस, इस अध्याय में गर्भोदकशायी रूप दिखाया, हमको नहीं समझ में आ रहा है बात।
इसलिए हम हम जहाँ जो आचार्य गण बोलते हैं वो बोलेगा, हम और कुछ नहीं बोलेगा। <laughs> Is it not we have no idea चौदह भुवन और तीन लोक में क्या डिफरेंस है? देखिए अच्छा प्रश्न है। तीन लोक की बात होती तो हम लोग भूर भुवा सुहा तक जाते हैं, लेकिन चौदह भुवन की बात होती तो हम ब्रह्मलोक तक जाते हैं। तो मैंने बताया ना कि स्वर्ग लोगों की चीज़ों में ब्रह्मलोक के लोग इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन भगवान कृष्ण का ध्यान ब्रह्मलोक में भी चलता है तो उनका स्वरूप ब्रह्मलोक के लोगों के लिए भी मंगल करने वाला है। ब्रह्मा जी ने ध्यान में भगवान का दर्शन किया तो इसलिए यह दिव्य है। यदि साक्षात दर्शन देते तो क्या वह वो भी दिव्य होता? आपका क्या रियलाइजेशन है? कैसे प्रश्न आप लोग करते हो? चलो अच्छा प्रश्न कर लिया, अच्छा बोल देते हैं, डरे नहीं। अगर भगवान आपकी आंखों के सामने आए या आपको हृदय में दिखे, भगवान का रूप आपने यहाँ क्या सुना? भगवान जहाँ कहीं भी किसी भी रूप में प्रकट हों वह दिव्य ही हैं। मैंने रिपीट किया ना, मंदिर में जो भगवान का रूप है वो भगवान ही हैं। अब आपको दिख नहीं रहे हैं उस प्रकार से, तो हमारा दिक्कत है। ऐसा नहीं कि भगवान वहां पे नहीं है, बल्कि इंटरेस्टिंग बात यह कि अर्चा अवतार में भगवान के सारे स्वरूप सम्मिलित होते हैं। अब प्रभुपाद बड़ा स्पष्ट कहते हैं, देखो चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ जी को देखे, एक मिनट इससे पहले बात को बोले, कौन लोग जगन्नाथपुरी गए हैं? एक दो तीन, ओके, इधर कोई गया नहीं लगता है, चार और पाँच सात लोग गए। अब मैं पूछूं कि कितने लोग जगन्नाथ जी को देख के बेहोश हुए? रेज हैंड्स। हम्म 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 हाँ देखो आप सबके हाथ डाउन हो रहे हैं। ओके, बेहोश बेहोश हो गए थे क्या? जो इन लोग बेहोश हो गए थे वो अपना हाथ खड़ा करेंगे। गोविंद सुंदरी माता जी आप बेहोश हो गई थी? अच्छा, इतने एडवांस्ड हैं। तो महाप्रभु जब सबसे पहले गए वो देख करके ही बेहोश हो गए। तो आप समझ गए वही जगन्नाथ हैं, लेकिन हमारा ऐसा अभी भक्त ने कहा ऐसा चित्त कहाँ, अग्रीड। तो भगवान में कोई दोष नहीं है, भगवान नित्य शुद्ध है, मुक्त है, लेकिन हमारा चित्त अभी अविद्या से ग्रसित है, इसलिए वैसा अनुभव नहीं होता। तो जगन, जैसे आप भगवान को विग्रह के रूप में देख रहे हैं या आप नाम उच्चारण कर रहे हैं, ये shrimad bhagavatam में सामने ये भी भगवत स्वरूप है, लेकिन इसका अनुभव व्यक्ति की चेतना के अनुसार होता है। लेकिन यह नहीं कह सकते कि भगवान का स्वरूप जो है वो भौतिक है। भाई चीनी मीठी ना लगे पीलिया के रोगी को, तो इसका मतलब ये नहीं कि चीनी मीठी नहीं है, उस व्यक्ति की इंद्रिय डिस्टर्ब है। जब उसकी इंद्रियां ठीक हो जाएंगी वही चीनी का सेवन करते करते उसको उसमें रस होने लग जाएगा। तो किसी भी रूप में भगवान प्रकट होते हैं तो वह दिव्य ही होता है। विल स्टॉप ना, it's quite late. हाँ कुछ ओके, लास्ट क्वेश्चन।
हम्म, Hare Krishna प्रभु जी।
हाँ बोलिए।
प्रभु जी <clears throat> जैसे भगवान अपने कृपा से भक्त को अनुभव कराते हैं उनके दिव्य रूप लीला, तो और मायावादी जो लोग होते हैं क्या वो लोग मतलब बचपन से तो नहीं होते?
यस।
मतलब अगर कोई व्यक्ति जब कोई जन्म लिया या फिर कोई देह में प्राप्त हुए तो फिर उसके संग से वो उस मायावाद जो हो गया तो।
देखिए आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है कि क्या लोग बचपन से ही मायावादी होते हैं? नहीं, बहुत अच्छा प्रश्न किया है। देखिए हम लोग जब जन्म लेते हैं तो जो ग्रहों की दशा होती है उससे हमारा जो ट्रेजेक्ट्री है वो काफ़ी को डिसाइड करते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इस जीवन में हम संग कैसा करते हैं लोगों का। तो अगर भक्तों की संगत नहीं होती, जैसे प्रभुपाद कहते हैं, इन मायावादियों को भक्तों की कृपा की प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। तो अगर उन्हें भक्तों की संगत मिलती है और वो स्वीकार करते हैं तो वह परिवर्तित हो जाएंगे, और अगर नहीं स्वीकार करते तो नहीं होंगे। उसका दोष नहीं है, हाँ भगवान का दोष है। क्यों दोष नहीं है? क्यों दोष नहीं है? जीव ही गलत इच्छा कर रहा है, उसी का दोष है। जो भी हमारे दुख हैं, जो भी हमारी गलती, उसके we are responsible, don't hold Krishna responsible. वो पिछले जन्म में काय को गड़बड़ किया था, गड़बड़ किया ना, वो जन्म जन्मांतर व्यक्ति ऐसे ही चीज़ों में प्रवृत्त होते हैं। इसीलिए तो भक्त लोग जानते हैं कि अगर किसी को कृपा नहीं दी जाएगी तो उसकी ट्रेजेक्ट्री तो भगवान से दूर जाने की ही है। इसलिए पीछे लग लग करके उसको किसी तरह से भगवान का नाम बुलवाते हैं, भगवान का प्रसाद खिलाते हैं, धीरे धीरे करके शुद्ध हो जाता है। भगवान लगे हैं किसी तरह कृपा देने के लिए उसको। अब कहते हैं अगर ऐसा है तो वामन देव तीन पग में ब्रह्मलोक तक माप लिया। अरे भाई आप समझ नहीं पा रहे हो, जो हमने डेफिनेशन दी थी वो डेफिनेशन वही सही है। तीनों लोक नष्ट होते हैं, मतलब तीन लोक का मतलब होता है स्वर्ग लोक, स्वर्ग लोक तक। अब चौदह भुवन का मतलब होता है ऊपर तक। प्रभुपाद जी बताते हैं कि व्यक्ति खुद को चीटिंग, खुद ही चीट होना चाहता है, इसलिए वैसा संग उसको प्राप्त हो जाता है भगवान के द्वारा। ये भी बिल्कुल सही बात है। देखिए अब बात एक सिंपल सी, मैं इसको बोल के फिर रुक जाऊंगा। अगर व्यक्ति ज्ञानोन्मुखी सुकृति इकट्ठा करता है, अनजाने में भी, जाने अनजाने कैसे, तो उसको ज्ञान मार्ग के प्रति आकर्षण होगा। अगर कोई व्यक्ति कर्मोन्मुखी सुकृति इकट्ठा करता है तो उसे कर्म मार्ग के प्रति, कर्मकांड के प्रति आसक्ति होगी। और जन्म जन्मांतर जाने अनजाने थोड़ा बहुत भी अगर कोई भक्ति की सुकृति इकट्ठा करता है तो वह भक्ति की ओर उन्मुख होता है। एक भक्त हैं, उनके पास कुछ है विद्या, मतलब हमने कहा आप भक्तों की जब सेवा करें, भक्तों से हेल्प लें, भक्तों की हेल्प करें किसी तरह से। मान लो कोई व्यक्ति सपोज आयुर्वेद जान रहा है, अब उसके द्वारा वह भक्तों की हेल्प कर सकता है, कोई भक्त बीमार है दवा दे दिया, तो अब अगर उसने उसका पैसा नहीं लिया, मान लो पैसा लेगा तब भी कुछ लाभ नहीं, पैसा नहीं लिया और वैष्णव की सेवा कर दी तो उसका बहुत बड़ा सुकृत बन जाएगा। समझे बात? आज आपको नहीं लग रहा है कि वो भक्ति कर रहा है, तो कल आगे जाकर उसका बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। मैं एक बात बोलकर रुक जाता हूं और आप हिल जाएंगे सुन करके। ये दशम स्कंद में आता है महाराज नृग की कथा। वहां चक्रवर्ती पाद बताते हैं इन महाराज नृग को शाप तो मिला था, शाप नहीं मतलब पनिशमेंट मिला था एक गलती की वजह से, लेकिन अंततोगत्वा उन्हें साक्षात भगवान कृष्ण के दर्शन हुए। और वैसे भी वो शुद्ध भक्त नहीं थे, लेकिन दर्शन हुए कृष्ण के।
तो क्यों हुए? वो बहुत दानी राजा थे और उनके राज्य में एक वैष्णव आए और बहुत महान वैष्णव थे। उन्होंने कहा कि मैं एक मंदिर बनवाना चाहता हूँ Bhagavad Gita और श्रीमद् Bhagavad Gita और भागवतम के लिए। तो उन्होंने बनवाया। दानी थे, श्रद्धालु थे, भक्त ऐसा नहीं थे, कर्मकांड में बहुत लगे हुए थे। तो उन्होंने उस भक्त ने आशीर्वाद दिया था कि आपने ऐसा सुंदर सेवा करी है, आपको एक दिन भगवान कृष्ण का दर्शन होगा। और उनको हुआ, उसी वजह से हुआ, अपने दान करने की वजह से नहीं हुआ। एक और सीन सुन लीजिए। मुचुकुंद महाराज को गर्गाचार्य ने कहा था कि तुमको भगवान का दर्शन होगा। खैर ऑल्दो तो खैर मुचुकुंद महाराज तो भगवान के भक्त हैं, तो इसलिए वो एग्जाम्पल मैं नहीं दूंगा, लेकिन मैं ये एग्जाम्पल दूंगा कि जिस भक्त की सेवा करी, वो तो दान कर रहे थे, दान करने में भक्तों की सेवा भी कर दी, तो भगवान का ही दर्शन हो गया सीधे। साधु कृपा नाम बिना प्रेम नहीं हुए। तो वैष्णव की कृपा से व्यक्ति को भगवान की प्राप्ति होती है। अनजाने में भी कोई सेवा कर दे, मान लो कोई भक्त जा रहा कहीं, उसको लिफ्ट दे दिया उस किसी ने, तब भी उसको लाभ हो जाता है। हाँ, मैं एग्जाम्पल आपको देता हूँ, अभी मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। अभी मुझे नोएडा जाना था, तो एक व्यक्ति ने शेयरिंग टैक्सी चलती है उसकी, तो वो मुझे उनको तीन सौ तीस रुपये देने थे। <laughs> उन्होंने मुझे बिठा लिया। पहला चीज़ मैंने देखा, वो वैगनार थी, तो आगे की सीट में मुझे एक पीछे माता जी बैठी थी और एक उनका शायद मित्र होगा वो आगे बैठा था। जैसे मुझे देखा वो पीछे चला गया, धोती कुर्ता देख करके, बाबा जी ऐसा <laughs> बोल के, कुछ उनका सम्मान की भावना थी। तो जो व्यक्ति थे वो ड्राइवर नहीं थे, मतलब ही पर्सन ओनर, बोले कुछ भजन चला दूँ? <laughs> राधे राधे के भजन का नहीं, नहीं, immediately the desire was there to please a devotee. अब कितने साधु हो तो भगवान जाने, लेकिन उनका भाव ऐसा था। मैं कहने हमें जप करने दीजिए। तो उसने एक चीज़ करी कि वह जप कर रहा था तो भजन नहीं चलाया, you know disturb नहीं हो। और फिर आगे कुछ बात होने लगी और अंत में मैं कुछ उनको प्रीचिंग भी किया, और अंत में जब मैं उतरा तो मुझे उन्हें तीन सौ तीस रुपये देने थे और उन्होंने नहीं लिए, वो लेके चले गए। बहुत बड़ी सुकृत। एंड he join जपा जिम। तो आप इसको कुछ नहीं मानेंगे ना, तीन सौ तीस रुपये छोड़ने वाली बात नहीं है। जो भी है, जितनी मात्रा में साधुत्व है, जो भी कह लीजिए, एक भक्त के प्रति या व्हाट एवर एस्पायरिंग डिवोटी जो भी है, उसके प्रति उन्होंने कुछ काम किया, कुछ सेवा करी, तो इसे कहते हैं अज्ञात सुकृति। मतलब अज्ञात सुकृति है, ज्ञात अज्ञात कुछ कह लीजिए, अब ऐसा नहीं कि वो जप करने लग जाएंगे तुरंत, लेकिन वह जमा हो गई है। मैं एक लास्ट बोल के रुकता हूँ। भथुए का बीज को आप बोइए जाड़ गर्मी में, कुछ नहीं उगेगा, लेकिन वही बीज जाड़े में अपने आप खूब उगने लग जाएगा। तो उसी तरह से आज कोई व्यक्ति सुकृत कर रहा है तो वह सुकृत ही आगे भक्ति के रूप में इकट्ठी होती है। आप इस ग्रुप में देखेंगे बहुत से लोग आएंगे और वो चले जाएंगे, बट उनका वो नुकसान खाकर नहीं जा रहे हैं। कुछ सुकृत, बहुत बड़ा सुकृत जमा करके लेके जाएंगे, अगले जन्म में फिर भक्ति में आएंगे। Okay, will stop, we have to stop now. Shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, ताई गौर।